Hello everyone, this is your friend CS GD SALUJA welcoming all on our YouTube channel. क्या हाल चाल है बच्चे आप सबके? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। तो आज बच्चे हम लोग अपने Multi Disciplinary Case Study की लेक्चर सीरीज़ का नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं और ये इस पर्टिकुलर लेक्चर सीरीज़ में थर्ड चैप्टर है। इससे पहले अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो आपने इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ और साथ ही साथ गवर्नेंस इश्यूज़ का चैप्टर कंप्लीट कर लिया। तो आज इस पर्टिकुलर क्लास में हम लोग कंपटीशन लॉ के Case Studies को डिस्कस करेंगे। बच्चे इस कंपटीशन लॉ के रिगार्डिंग आपकी टोटल नौ Case Studies हैं। आज हम चार केसेस को डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट क्लास में फिर अगेन पांच रिमेनिंग केसेस को डिस्कस करेंगे और ये छोटा सा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। अगर मैं इस कंपटीशन एक्ट की बात करूं तो इससे पहले लाइक दिसंबर अटेम्प्ट तक के लिए भी और उससे भी पहले बहुत सारे केसेस हुआ करते थे, बट वो सारे केसेस सब एक ही सिमिलर ग्राउंड्स पे डिपेंडेंट थे। इस वजह से इंस्टीट्यूट ने इसमें चेंजेस किए और अब सिर्फ नौ ही केसेस इंस्टीट्यूट ने अपनी तरफ से मॉड्यूल में रिकमेंड किए हैं। तो आइए कि देखते हैं कि इन केसेस में क्या लिखा हुआ है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, जैसे आपको सामने आपके देखिए लिखा हुआ है कि कंपटीशन लॉ का ये पर्टिकुलर चैप्टर है और उसका हम लोग ये केस नंबर वन स्टार्ट करने जा रहे हैं। अच्छा ध्यान दीजिएगा बच्चे, अब मैं आपकी केस नंबरिंग चेंज नहीं करूंगा। क्यों? क्योंकि अब आपकी बुक्स में कुछ चैप्टर्स में जैसे गवर्नेंस इश्यूज और इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ में तो मॉड्यूल में केस नंबर दिए हुए थे, बट यहाँ पे केस नंबर कुछ चैप्टर्स में दिए हैं और कुछ में नहीं दिए। तो मैं पूरी कोशिश करूंगा कि सीरियल ऑर्डर में ही करा दूँ, है ना। बट फिर भी अगर मेरे को कहीं लगेगा कि कुछ केसेस आपस में इंटर रिलेटेड है और अलग अलग कराने जरूरी हैं तो फिर मैं अलग अलग ही करवाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग केस नंबर वन स्टार्ट करने जा रहे हैं और ये केस नंबर वन कंपटीशन लॉ के रिगार्डिंग है। और क्या है बच्चे इसमें लिखा है cartelisation in industrial and automotive bearings a suo motu case. और competition commission of India CCI जो एक अथॉरिटी है which is framed under competition act, वो यहाँ पे बनाई गई है और उसी के सामने ये पर्टिकुलर मैटर है। और ये मैटर किसके रिगार्डिंग है बच्चे? तो पहला स्टेटमेंट पढ़ने के बाद पता लगता है कार्टलाइजेशन। कहते हैं कार्टल का मतलब क्या होता है? तो कहते हैं कार्टल का मतलब होता है जब दो या दो से ज़्यादा एसोसिएशंस एक पर्टिकुलर फील्ड के आपस में मिल जाएं, एक ग्रुप बना ले और मार्केट में कंपटीशन को ख़त्म करने की कोशिश करें, तो इन दैट सिचुएशन हम बोलेंगे कि ये कार्टल है। और अगर सीसीआई को पता लगता है कि कोई कार्टल इफेक्टिवली वर्क कर रहा है तो इन दैट सिचुएशन उस कार्टल को ख़त्म करने की कोशिश करता है सीसीआई। अच्छा, फिर ध्यान से सुनिएगा, कहते हैं जो कार्टलाइजेशन होती है इससे कंपटीशन को एडवर्स इफेक्ट पहुंचता है और इस कार्टलाइजेशन को ख़त्म करने की कोशिश की जाती है। लेकिन कंपटीशन एक्ट में कुछ प्रोविजंस ऐसे हैं जहां पे लिखा है कि पार्टीज को अगर लगता है कि वो किसी कार्टल में इन्वॉल्व हैं और अगर ये बात सीसीआई को पता लग गई तो सीसीआई उनके अगेंस्ट एक्शन लेगी। इस वजह से उनको बोला गया कि अगर वो खुद ही ये बता दें सीसीआई को कि हमारे बीच में कार्टल है और एज सच वो अपने सारे एविडेंसेस दे दें, तो इन दैट सिचुएशन सीसीआई उनके अगेंस्ट लेसर पेनल्टी इंपोज करती है। कैसी पेनल्टी इंपोज करती है? लेसर पेनल्टी। तभी यहाँ पे देखिए जो प्रोविजंस यहाँ पे हिट हो रहे हैं वो ये हैं, और ये प्रोविजंस कौन कौन से हैं? Like section three sub section one which deals with anti-competitive agreements causing or likely to cause appreciable adverse effect on competition. तो मार्क करिएगा appreciable adverse effect on competition, इसको हम AEEC भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं शॉर्ट में? AAEC।
Appreciable adverse effect upon, uh, on the competition. और ये कह रहे हैं कि सेक्शन 3 सबसेक्शन 1 कहता है कि अगर कोई भी ऐसा एग्रीमेंट है जो कंपटीशन को खत्म करने की कोशिश करता है, अगर कोई एग्रीमेंट कंपटीशन को खत्म करेगा तो वो एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट बन जाता है, और ऐसा कोई भी एग्रीमेंट जो मार्केट में कंपटीशन पर नेगेटिव इंपैक्ट डालने जा रहा है वो particular agreement anti competitive agreement बना दिया जाता है, ठीक है। फिर कहते हैं सेक्शन 3 सब सेक्शन 3 का क्लॉज ए, ये क्या कहता है, कहते हैं anti competitive agreements, agreement directly और इनडायरेक्टली डिटरमाइंस परचेज और सेल्स प्राइस। कोई ऐसा पर्टिकुलर एग्रीमेंट भले वो डायरेक्टली एग्जीक्यूट हुआ या इनडायरेक्टली, जिसके बेसिस पे parties of that particular agreement एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट की परचेज प्राइस और सेल्स प्राइस को रिस्ट्रिक्ट कर देती है, ठीक है। कहते हैं सेक्शन 26 सब सेक्शन 1 जो इस पर्टिकुलर, अ, केस में हिट होगा वो क्या है, procedure for inquiry, prima facie opinion for causing an investigation. कि इंक्वायरी स्टार्ट होती है अगर सीसीआई को लगता है कि कोई पर्टिकुलर केस ऐसा है जहाँ पे इन्वेस्टिगेशन की रिक्वायरमेंट है, तो सीसीआई उस पर्टिकुलर मैटर पे इन्वेस्टिगेशन करने के लिए डायरेक्टर जनरल को ऑथराइज कर देती है, ठीक है। कहते हैं सेक्शन 46, सेक्शन 46 में power to impose lesser penalty. अगर पार्टीज खुद सीसीआई को बता दे कि yes they are involve in a particular activity जो कार्टेलाइजेशन की प्रोसेस है या और भी बहुत सारे मैटर इस पर्टिकुलर सेक्शन 46 में कवर होंगे, तो इन that situation CCI फिर एक नरमी बरतता है उस पर्टिकुलर कार्टेलाइजेशन के अगेंस्ट, ठीक है। इसके अलावा competition commission of India lesser penalty regulation, CCI की लेसर पेनल्टी रेगुलेशन है जिसमें लिखा हुआ है कि किस तरीके से आप क्या प्रोसीजर फॉलो करेंगे अगर एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट आपको लेसर पेनल्टी इंपोज करनी है। तो केस के बारे में पहले देखते हैं क्या लिखा है। कहते हैं this case was initiated by the commission suo motu pursuant to a receipt of an application dated 26th of June 2017 under section 46 of the Competition Act 2002. कहते हैं कि Competition Act 2002 में, अ, सेक्शन 46 में एक पर्टिकुलर रिसिप्ट आई है सीसीआई के पास, एक पर्टिकुलर एप्लीकेशन आई है सीसीआई के पास, और उस एप्लीकेशन के बेसिस पे कमीशन सीसीआई सुमोटो अपने आप ही उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन को एनालाइज कर रहा है। Read with regulation 5 of CCI lesser penalty regulation 2009 filed on behalf of a company whose name is FAG Bearings India Limited, now it is termed as Schaeffler India Limited, ठीक है। और या इसको शैफलर भी बोल सकते हैं, स्कैफलर भी बोल सकते हैं, हम शैफलर ज़्यादा प्रॉपर तरीके से प्रोनाउंस करते हैं। तो हम यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक एप्लीकेशन दी है किसने, पहले पैराग्राफ को पढ़ने के बाद पता लगता है कि एक एप्लीकेशन आई है सीसीआई के पास अंडर सेक्शन 46, और उस एप्लीकेशन में, उस एप्लीकेशन के बेसिस पे सीसीआई ने सुमोटो ऑन इट्स ओन एक पर्टिकुलर, अ, इंक्वायरी लॉन्च की, ठीक है। कहते हैं ये केस क्या है, कहते हैं the case was initiated on the basis of lesser penalty application. कहते हैं इसको हम लीनियंसी एप्लीकेशन भी बोलते हैं। क्या नाम देते हैं, लीनियंसी एप्लीकेशन। कि पार्टी कहती है लीनियंट हो जाना सीसीआई हमारे लिए, क्योंकि हम सुमोटो आपको बता रहे हैं, हम खुद आपको बता रहे हैं कि हाँ मैं इस पर्टिकुलर, अ, नॉन कंप्लायंस में पार्टिसिपेटिव हूँ या मैंने कोई प्रोविजन का वायलेशन किया है, मैं खुद आपको सीसीआई बता रहा हूँ। दिस मीन्स कि मेरा ऑर्गेनाइजेशन है, मेरे ऑर्गेनाइजेशन ने सीसीआई, अ, को बताया है कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन ने या अकेले या किसी के साथ मिलकर, अ, कंपटीशन एक्ट के प्रोविजंस का वायलेशन किया, तो सीसीआई हम आपको खुद बता रहे हैं इस बारे में, इस वजह से आप हमारे अगेंस्ट एक नरमी बरतिएगा, तभी उसके बारे में लिखा है लेसर पेनल्टी एप्लीकेशन। ठीक है, कहते द केस वाज इनिशिएटेड, कहते केस स्टार्ट कैसे हुआ था, कहते केस स्टार्ट हुआ था क्योंकि एक lesser penal, penalty application receive की गई थी by CCI under the provision of section 46 of the act by Schaeffler company. कहते हैं और उस एप्लीकेशन में क्या था, in the said application it was disclosed that Schaeffler along with National Engineering Industries Limited, in short NEIL, SKF India Limited, in short SKF, and Tata Steel Limited का, टाटा स्टील लिमिटेड का bearing division, that is Tata Bearing, was involved in cartelization in the domestic industrial and automotive bearing market from the year 2009 to 2014. कहते हैं इस पर्टिकुलर पैराग्राफ को पता, अ, पढ़ने के बाद ऐसा पता लगता है कि सर एक लेसर पेनल्टी एप्लीकेशन थी, लेसर पेनल्टी एप्लीकेशन थी जो फाइल की थी किसने, कहते हैं शैफलर ने। कहते हैं शैफलर कंपनी ने ये लेसर पेनल्टी एप्लीकेशन फाइल की थी किसको, टू सीसीआई। और सीसीआई को बोला था ये पर्टिकुलर एप्लीकेशन जो लगाई गई थी अंडर सेक्शन 46 लगाई गई थी कि हमारे ऊपर जो पेनल्टी इंपोज करनी है सीसीआई वो लेस करिएगा, क्योंकि हम खुद ही आपको बता रहे हैं कि हमसे क्या हो गया है, आ, हम ऐसे बोल सकते हैं कि वायलेशन हो गया है, वायलेशन हो गया है of the provisions of, violation of the provisions of competition act. तो ऐसे कुछ सिचुएशन है हमारे सामने। और शैफलर ये कह रही है कि हमसे किस चीज़ का वायलेशन हो गया है, तो वो सीसीआई को बताती है कि सर हम एक कार्टल बना चुके हैं, हमने कार्टेलाइजेशन की प्रोसेस को इन्वोक किया है और हमने एक कार्टल बनाया है, किसके साथ मिलके, कहते हैं चार कंपनियाँ मिली और वो चार कंपनियों के नाम क्या है, कहते हैं एक तो शैफलर खुद along with NEIL, NEIL along with SKF and Tata Bearing। ठीक है, कहते हैं सेक्शन 46 सब सेक्शन 1 में आपको पढ़ा भी देता हूँ कि लॉ में लिखा क्या है सेक्शन 46 में, तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है आपके सामने, कहते हैं लिखा है section 46 sub section 1 of the act states that the commission may if it is satisfied that any producer, seller, distributor, trader और सर्विस प्रोवाइडर, तो यहाँ पे मार्क करते हैं कौन-कौन, कहते हैं अगर कमीशन सेटिस्फाई हो जाता है कि कोई प्रोड्यूसर, कोई सेलर, कोई डिस्ट्रीब्यूटर, कोई ट्रेडर, कोई service provider included in any cartel which is alleged to have violated section 3, कहते हैं कोई producer, seller, distributor, trader, service provider ने मिलकर कोई कार्टल बना लिया है और उस कार्टल को बनाने के बाद उन्होंने सेक्शन 3 के प्रोविजंस का वायलेशन कर दिया, has made a full and true disclosure in respect of the alleged violation, और उस पर्टिकुलर कार्टल की पार्टीज ने सीसीआई को खुद ट्रू डिस्क्लोजर, फुल डिस्क्लोजर दे दिया है regarding such violations and such disclosure is vital impose upon such producer. तो कहते हैं और वो पर्टिकुलर डिस्क्लोजर बिल्कुल क्लियर कट बताता है कि हाँ आपने वायलेशंस किए हैं, उस पर्टिकुलर कार्टल के रिगार्डिंग, तो इन दैट सिचुएशन जो सीसीआई है it may impose upon such producer, seller, distributor, trader और service provider a lesser penalty as it may deem fit than leviable under this act और द रूल्स और द रेगुलेशंस। कहते हैं अब यहाँ सीसीआई क्या करेगा, ऐसी सिचुएशन में उन particular producer, sellers, distributors, traders, service provider जो उस कार्टल में इन्वॉल्व हैं उनके अगेंस्ट नरमी बरतेगा, क्योंकि अगर इस कार्टल के बारे में सीसीआई को खुद पता लगता तो सीसीआई किसी भी तरीके की नरमी ना बरतता। लेकिन यहाँ तो पार्टीज ने खुद बोल दिया है कि सर हम, हम लोगों ने एक एग्रीमेंट किया और बाद में हमको पता लगा कि वो एग्रीमेंट एक कार्टल बन गया, बाद में हमको पता लगा कि हम लोग जो कर रहे हैं वो वायलेशन ऑफ कंपटीशन एक्ट है, violation of the provisions of competition act है, और हमको पता लग गया कि हमने गलती की है, तो सीसीआई हम खुद आपको बता रहे हैं कि हमसे गलती हो गई, और क्योंकि हमसे गलती हो गई है तो हम आपसे चाहते हैं कि आप हमारी तरफ कुछ नरमी बरतें। ठीक है, कहते हैं इस एप्लीकेशन पे the commission passed an order dated seventeen of August 2017 under section 26 subsection 1, जैसे कि इंक्वायरी कंडक्ट करवाई सीसीआई ने, forming a prima facie view of contravention of the provision of section 3 subsection 1 read with section 3 subsection 3 clause A of the act by the aforementioned companies and hence referred the matter to Director General for investigation. कहते हैं सीसीआई के पास जब ये एप्लीकेशन आई तो सीसीआई ने एक प्राइमा फेसी व्यू बनाया। इन सारे पॉइंट्स को पढ़ने के बाद सीसीआई ने एक तरीके से एक व्यू बनाया कि लगता है कि हाँ सच में सेक्शन 3 सबसेक्शन 1 और सेक्शन 3 सबसेक्शन 3 क्लॉज ए का वायलेशन हुआ है, क्योंकि पार्टी ने सेक्शन 46 में ये एप्लीकेशन दी है कि हमारे ऊपर लेस पेनल्टी इंपोज की जाए, बट पेनल्टी लेस तब इंपोज की जाएगी जब डायरेक्टर जनरल अपनी रिपोर्ट के थ्रू ये बोले या सीसीआई अपनी अथॉरिटी, सीसीआई एक ऐसी अथॉरिटी है जो ये बोले कि हाँ इन पर्टिकुलर कंपनीज ने सच में वायलेशन किया है, क्योंकि अगर इन्होंने वायलेशन किया है तो ही इनके ऊपर पेनल्टी इंपोज होगी, और अगर इन्होंने वायलेशन नहीं किया तो इनके ऊपर पेनल्टी इंपोज नहीं होने वाली। ठीक है, तो ये एप्लीकेशन दी किसने थी? कहते हैं शैफलर कंपनी ने दी थी, जिसमें तीन कंपनियां और इन्वॉल्व थी, Schaeffler along with NEIL, along with SKF, along with Tata Bearing। ठीक है, कहते हैं अब आगे क्या हुआ, तो कहते हैं कि सीसीआई ने इस पर्टिकुलर मैटर को फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए किसके पास भेज दिया है, डायरेक्टर जनरल के पास। कहते हैं आइए जो बाकी सेक्शन है उनको भी देख लेते हैं डिटेल में कि क्या लिखा हुआ है। तो कहते हैं सेक्शन 26 सबसेक्शन 1 क्या कहता है, it states that on receipt of a reference from the central government और अ स्टेट गवर्नमेंट और अ स्टैच्यूटरी अथॉरिटी और इन इट्स ओन नॉलेज और इंफॉर्मेशन रिसीव्ड अंडर सेक्शन 19। कहते हैं यहाँ पे अगर हम बोलें तो सेक्शन 26 सबसेक्शन 1 कहता है कि अगर कोई रेफरेंस की रिसिप्ट हो रही है, कोई रेफरेंस आ रहा है सीसीआई के पास फ्रॉम सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट और स्टैच्यूटरी अथॉरिटी और ऑन इट्स ओन नॉलेज और information received under section 19, If the commission is of the opinion that there exists a prima facie case, it shall direct the Director General to cause an investigation to be made into the matter. और इसी सेक्शन का यूज करते हुए ये पर्टिकुलर केस, हमारा वाला जो केस है, ये डायरेक्टर जनरल के पास ट्रांसफर किया गया, क्योंकि सीसीआई को ऑन इट्स ओन नॉलेज उनको लगता था कि सच में हाँ कहीं ना कहीं वायलेशन हुआ है। अच्छा, हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि शैफलर जो यहाँ पे कंपनी है वो खुद क्यों गई, तो हम लोग बोले शैफलर इसलिए गई क्योंकि उनको पहले नहीं पता था कि एज सच जो वो पर्टिकुलर एक्टिविटी कर रहे हैं वो वायलेशन ऑफ कंपटीशन एक्ट है। बट जैसे ही उनको पता लगा कि जो वो एक्टिविटी कर रहे हैं it is a violation of competition act, उनको लगता है शायद ये वायलेशन हो सकता है, तो इसलिए उन्होंने खुद ही कि कहीं सीसीआई हमारे अगेंस्ट एक्शन ना ले, इस वजह से हम खुद ही सीसीआई के पास चले जाते हैं और उनसे रिकमेंडेशन ले लेते हैं कि आप ही बता दीजिए कि अगर हमारी ये पर्टिकुलर एक्टिविटी वायलेटिव है, uh, regarding the provisions of competition act तो हमको बता दीजिए, हम आगे से नहीं करेंगे, और जो पेनल्टी इंपोज करनी है उसमें नरमी बढ़ती है क्योंकि हम खुद आपके पास आए। और अगर वायलेशन नहीं है तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, इसका मतलब सीसीआई ने ग्रीन सिग्नल दे दिया है, हम इस पर्टिकुलर वर्क को, एक्टिविटी को आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। ठीक, ठीक है। कहते हैं सीसीआई को अगर प्राइमा फेसी लगता है कि हाँ सच में कहीं ना कहीं वायलेशन है regarding any provision of the competition act, तो वो डायरेक्टर जनरल तक इस पर्टिकुलर मैटर को इन्वेस्टिगेट करने के लिए कह सकती है। वो सेक्शन 26 सबसेक्शन 1 में लिखा है। ठीक है। कहते हैं सेक्शन 3 सबसेक्शन 1 क्या कहता था, it states that no enterprise और एसोसिएशन ऑफ एंटरप्राइज, ना ही कोई एंटरप्राइज, ना ही कोई एसोसिएशन ऑफ एंटरप्राइज, ना ही कोई पर्सन, ना ही कोई association of person, they shall enter into, no enterprise shall enter into any agreement in respect of production, supply, distribution, storage, acquisition or control of goods or provision of services which causes or is likely to cause an appreciable adverse effect on competition within India. कहते हैं किसी भी एंटरप्राइज, किसी भी एसोसिएशन ऑफ एंटरप्राइज, किसी भी पर्सन, किसी भी एसोसिएशन ऑफ पर्सन के पास कोई राइट नहीं है कि वो कोई ऐसे एग्रीमेंट में एंटर करे in respect of production, supply, distribution, provision of services, acquisition, control of goods, कि जिससे मार्केट में, इंडिया की मार्केट में कंपटीशन पर एडवर्स इफेक्ट पड़े। अगर आपने कोई एज सच एग्रीमेंट किया जो सेक्शन 3 सबसेक्शन 1 का वायलेटिव, वायलेशन करता हो, तो इन that situation आपके अगेंस्ट एक्शन लिया जाएगा। ठीक है। सेक्शन 3 सबसेक्शन 3 ये कहता है कि that any agreement entered into between enterprises और एसोसिएशन ऑफ एंटरप्राइजेस और पर्सन और एसोसिएशन ऑफ पर्सन और between any person and enterprise. Section 3 subsection 3 का क्लॉज ए बोलता है कि अगर कोई एग्रीमेंट एंटर हुआ है बिटवीन एंटरप्राइजेस और एसोसिएशन ऑफ एंटरप्राइज, या फिर बिटवीन पर्सन और एसोसिएशन ऑफ पर्सन, या फिर पर्सन और एंटरप्राइज के बीच में, और decision taken by any association of person और association of persons including cartel engaged in identical और similar trade of business, in, uh, business को मैंने यहाँ पे इसलिए बोल दिया क्योंकि ये trade of goods and services लिखा है, which directly और इनडायरेक्टली डिटरमाइंस परचेज और सेल्स प्राइस। कहते हैं आपने कोई ऐसा एग्रीमेंट कर लिया जिसकी वजह से अब आप क्या कर रहे हो, अपनी सारी कमोडिटीज की प्राइसेस को फिक्स कर रहे हो जिससे कि मार्केट में कंपटीशन ही खत्म हो जाए। लाइक एग्जांपल देते हैं, मान लीजिए कि मार्केट में तीन प्लेयर हैं एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के regarding, P one, P two and P three, ये तीन प्लेयर हैं, ये तीन क्या है, प्लेयर, और ये तीनों आपस में अपने अपनी कमोडिटी को सेल करते हैं और तीनों आपस में एक दूसरे से कॉम्पिटिशन करते हैं। अब इनका प्रोडक्ट पी वन बेचता है 140 में, पी टू बेचता है 141 में, पी थ्री बेचता है 139 में। इन्होंने बोला यार क्यों ही हम आपस में लड़ रहे हैं, क्यों ना हम तीनों लोग ही मार्केट में प्लेयर हैं, हमारे अलावा तो हमारी कोई कमोडिटी सेल करता नहीं मार्केट में, तो क्यों ना हम तीनों लोग मिल जाएँ और हम लोग इसको एक सौ साठ रुपये में बेचें, कंज्यूमर के पास कोई ऑप्शन ही नहीं रहेगा, देखो तुम भी प्रॉफिट कमाओ, तुम भी कमाओ, तुम भी कमाओ, हम तीनों ने मिलकर कॉम्पिटिशन खत्म कर दिया और एक प्राइस डिटरमाइन कर लिया कि इतने रुपये में ही कमोडिटी को बेचेंगे। तो ऐसे केस में सीसीआई कहता है कि आपने जो एग्रीमेंट किया है वो वायलेटिव है। किसका वायलेटिव है? सेक्शन 3 सबसेक्शन 3 के क्लॉज ए का, क्योंकि आपने एक परचेज या सेल्स प्राइस को फिक्स कर दिया है थ्रू एन एग्रीमेंट। ऐसा करना वायलेटिव होगा of the provisions of competition act, ठीक है। कहते हैं हमारे केस में भी कुछ ऐसे ही हुआ है, तभी लिखा है ड्यूरिंग पेंडेंसी ऑफ इन्वेस्टिगेशन। कह रहे हैं अभी इन्वेस्टिगेशन डायरेक्टर जनरल कर ही रहा था, पहले लेसर पेनल्टी एप्लीकेशन किसने दी थी? शैफलर ने। अब कह रहे हैं NEIL also approached CCI by filing a lesser penalty application. कहते हैं अब यहाँ पर एनईआईएल भी आ गया कि सर हमारी भी सेक्शन 46 में लेसर पेनल्टी एप्लीकेशन ले लो, अभी तो इन्वेस्टिगेशन ही चल रही है ना, अगर इन्वेस्टिगेशन में कुछ गड़बड़ निकले तो हमारे ऊपर नरमी बरतना। The DG found cartelization amongst the four companies, namely NEIL, Schaeffler, SKF and Tata Bearing in contravention of the provision of section 3 subsection 3 clause A read with section 3 subsection 1 of the Act. कहते हैं अब जब पेंडेंसी चल रही, जब इन्वेस्टिगेशन चल रही थी तो एनईआईएल ने भी सेक्शन 46 में लेसर पेनल्टी एप्लीकेशन लगा दी। डीजी ने अपनी इन्वेस्टिगेशन की और इन्वेस्टिगेशन के बाद उन्होंने बोला कि yes there is a cartel between all these four, uh, there is a cartel among all these companies और इन्होंने वायलेशन किया है of the provisions of competition act, ठीक है। The DG conducted a detailed investigation and found cartelization amongst NEI, NEIL, sorry इसको यहाँ पे लिख लीजिएगा NEIL, Schaeffler, Tata and SKF during the period from November 2009 to January 2011। कहते हैं यहाँ पे डीजी ने बोला है साफ साफ अपनी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में और उन्होंने इन्वेस्टिगेशन में डाला है कि यस इन चार कंपनियों के बीच में एक कार्टेलाइजेशन था और वो कार्टेलाइजेशन का पीरियड कब तक चला है? नवंबर 2009 से जनवरी 2011 तक। But the DG did not however find any evidence against Timken. लेकिन एक पर्टिकुलर पांचवी कंपनी और थी जिसके बारे में मैंने मेंशन नहीं किया, बट वो पर्टिकुलर कंपनी मैंने मेंशन इसलिए नहीं की क्योंकि वो इस पर्टिकुलर केस में इन्वॉल्व नहीं है, सिर्फ इतना बोला गया कि वो इस पर्टिकुलर कार्टेलाइजेशन में इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है। ऑल्दो उसके ऊपर क्वेश्चन रेज हुए थे बट फाइनली डीजी ने बोला था कि वो कंपनी इस पर्टिकुलर कार्टेलाइजेशन में इन्वॉल्व नहीं होती, तो टिमकेन कंपनी को तो हम किनारे कर देते हैं, ठीक है। कहते थे DG concluded that the competitors met and share confidential information with an intent to achieve higher profits. Director general यहाँ पे अपनी रिपोर्ट में क्या कहता है कि इस बात से हम इस बात की कंक्लूजन देते हैं कि कॉम्पिटिटर्स जो हैं, जो ये चारों कंपनीज हैं, इनके रिप्रेजेंटेटिव्स आपस में मिले थे और इन चारों लोगों ने आपस में कुछ कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन शेयर की थी और ये इन्फॉर्मेशन इसलिए शेयर की गई थी जिससे कि ये हायर प्रॉफिट अर्न कर सकें। कहते हैं pursuant to submission of the investigation report of the DG, the CCI allowed all the parties to submit responses and appear before it for oral for oral arguments. कहते हैं जब डीजी की रिपोर्ट सीसीआई तक पहुंची, सीसीआई ने सब कुछ एनालाइज किया, तो सीसीआई ने सारी पार्टीज को नोटिस भेजी और बोला आप अपना अपना व्यू भी रखिए, अब आप क्या कहना चाहते हैं इस डीजी की इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट के अगेंस्ट, और उनको ओरल आर्ग्यूमेंट्स के लिए बुलाया भी गया। The CCI based on the investigation report and argument of the parties concluded that NEIL, Schaeffler, Tata and SKF attended two in person meetings. कहते हैं फाइनली जब रिपोर्ट को पढ़ा गया, समझा गया, इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट को देखा गया डीजी की, पार्टीज की बातों को सुना गया, उनके सारे कंटेंशंस को सुना गया, उसके बाद फाइनली सीसीआई कहता है कि इन चारों लोगों के रिप्रेजेंटेटिव्स, इन चार कंपनियों के रिप्रेजेंटेटिव दो बार मीटिंग कर चुके हैं and they were also having telephonic conversations on various occasions to determine the price of the bearings being sold to the original equipment manufacturers. और इन लोगों ने बहुत सारी टेलीफोनिक कन्वर्सेशंस भी की हैं ऑन डिफरेंट डिफरेंट ओकेजन्स। किस लिए की है सर? ये मिले भी हैं और फो-, फोन, टेलीफोनिक कन्वर्सेशन भी इसलिए हुई है जिससे कि ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट का प्राइस फिक्स कर सकें जो ये मैन्युफैक्चरर को बेचेंगे। क्योंकि इन सब लोगों ने मिलकर एक प्राइस फिक्स कर लिया है तो मैन्युफैक्चरर के पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, उनको एक ही प्राइस पे उस पर्टिकुलर बियरिंग को परचेज करना होगा। कहते हैं the CCI held that individuals who attended two meetings with competitors when confronted by the DG, uh, admitted having attended them. कहते हैं दो individual, uh, CCI held that the individuals who attended two meetings, कहते हैं जो ये दो मीटिंग हुई थी जो कॉम्पिटिटर्स के साथ हुई थी, उन मीटिंग में जो इंडिविजुअल्स प्रेजेंट थे, डायरेक्टर जनरल ने उनसे बात की है, उनकी इंटरोगेशन हुई है और उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट भी कर लिया है कि हाँ वो मीटिंग में पार्टिसिपेट कर रहे थे और उनके सामने ही मीटिंग हुई थी। As such, the CCI found this evidence to be enough to establish a cartel under the Competition Act. CCI कहती है इन सारे मैटर्स को देखने के बाद, इतने सारे एविडेंसेस के बाद हम इस कंक्लूजन पे पहुंच चुके हैं कि yes, there is a great possibility कि इन चारों के बीच में एक कार्टेल था। The CCI finally concluded that once agreements are established under Section 3, subsection 3 of the Competition Act, it would be presumed to have appreciable adverse effect on competition within India. CCI यहाँ पे कहती है कि अगर कोई एग्रीमेंट सेक्शन 3 के वायलेशंस, अ, सेक्शन 3 के अगेंस्ट बना है तो इन दैट सिचुएशन हम मानेंगे कि वो अप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट क्रिएट करने के लिए ही बना था और यहाँ तो साफ-साफ दिख भी रहा है। कहते हैं on fifth of June 2020, after taking cognizance of the evidence collected by the DG and of the lesser penalty applications filed by Schaeffler and NEIL, the CIA concluded that four bearing manufacturers, namely NEIL, Schaeffler, SKF, Tata Bearing, had indulged in cartelization in contravention of the provisions of the relevant provision, uh, of Competition Act. और कहते हैं छह, पाँच तारीख को, 5 जून की तारीख को सारे एविडेंसेस को कलेक्ट करने के बाद, दोनों कंपनीज की लेसर पेनल्टी एप्लीकेशंस को एक्सेप्ट करने के बाद फाइनली सीसीआई ने कंक्लूड किया कि इन चारों के बीच में कार्टेलाइजेशन तो हुआ था। लेकिन ये बात कहीं अभी प्रूफ नहीं हुई है कि इससे इनको कुछ प्रॉफिट हुआ है या क्या हुआ है या इसका एग्जीक्यूशन प्रॉपर हो पाया है या नहीं हो पाया। Considering all the relevant factors in terms of section 27A of the Act, the CCI directed NEIL, Schaeffler, SKF and Tata Bearing and their respective officials who were found liable in terms of section 48. कहते हैं जब कोई कंपनी एज सच कंट्रावेंशन करती है तो कंपनी और उसके बिहाफ पे उसके ऑफिशियल्स भी उस पर्टिकुलर फॉल्ट के लिए लायबल माने जाते हैं जो सेक्शन 48 में लिखा हुआ है। और उन्होंने उनके अगेंस्ट ऑर्डर क्या सुनाया, to cease and desist in future from indulging into practices which have been found to be in contravention of the provisions of the Act. और उनको एक स्ट्रिक्ट, अ, डायरेक्शन इशू करते हुए फटकार लगा देगी कि अगली बार से आप ऐसी किसी प्रोविजन, ऐसी किसी वायलेशन में इन्वॉल्व ना होइएगा। तो इस बार तो हमने नरमी बरत दी है, अगली बार से आपके अगेंस्ट नरमी नहीं बरती जाएगी। ठीक है, तो सीज एंड डिसिस्ट का ऑर्डर देते हुए, किसका ऑर्डर, सीज एंड डिसिस्ट का ऑर्डर देते हुए फॉर द फ्यूचर कि आप इन एक्टिविटीज़ में फ्यूचर में इंडल्ज ना होइएगा, ये कहते हुए सीसीआई ने उनको छोड़ दिया। ठीक, आगे बढ़ते हैं सर, नेक्स्ट केस पे आते हैं, केस नंबर टू। कहते हैं केस नंबर टू किसके बीच में है? कहते हैं लिखा travel agents association of India, जिसको शॉर्ट में T A I, T A A I भी बोलेंगे, T double A I, travel agent association of India. ये एक ऐसी एसोसिएशन है जो ट्रेवल एजेंसीज के राइट्स को प्रोटेक्ट करती है, ठीक है। कहते हैं अगेंस्ट में है department of expenditure of ministry of finance and other departments, और डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर को हम शॉर्ट में बोलते हैं डी ओ ई। तो हम एक पार्टी बोलेंगे कि travel, travel agent association of India T A A I, और अपोजिट पार्टी में बोलेंगे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर। कहते हैं मैटर सी सी आई के सामने है, और ये पर्टिकुलर मैटर है किसके रिगार्डिंग, तो कहते हैं ध्यान से देखिए, लिखा है the C C I held at engagement of a travel agency by a government department is not in the nature of an agreement which relate to any economic activity. कहते हैं इस केस में हुआ क्या था कि ये जो डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है, जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का पार्ट है, इसने एक पर्टिकुलर दो, दो, एक को नहीं रादर दो, एक सपोज टी वन और एक टी टू, इन दो एजेंट्स को ऑथराइज कर दिया था कि जितनी भी ऑफिशियल पर्पसेस के लिए, इन्होंने क्या बोला था, जितनी भी ऑफिशियल पर्पसेस के लिए गवर्नमेंट सर्वेंट्स को अगर कोई भी एयर टिकट बुक करानी है तो वो इन सिर्फ दो ही ट्रेवल एजेंट से बुक करा सकते हैं और किसी से नहीं करा सकते। ध्यान से सुनिएगा क्या बोला जा रहा है। यहाँ बोला जा रहा है department of expenditure ministry of finance ने एक मेमोरेंडम इशू किया और उस मेमोरेंडम में लिखा कि जितने भी गवर्नमेंट सर्वेंट्स अपनी ऑफिशियल ड्यूटी को परफॉर्म करने के लिए एयर टिकट्स बुक करवाते हैं वो इन्हीं दो एजेंट से बुक करवा सकते हैं, T one and T two, let's say अपने, अपने एग्जाम्पल। इनके अलावा अगर कोई गवर्नमेंट सर्वेंट किसी भी तरीके की एयर टिकट बुक कराता है तो उसको वैलिड नहीं माना जाएगा, उसका रीइंबर्समेंट क्लेम नहीं करवाया जाएगा। अब जो यहाँ पे टी ए ए आई है, टी ए आई कौन है? Travel agent association of India, वो यहाँ पे सी सी आई के पास एक एप्लीकेशन डालती है कि सर ये तो गलत है, इस एक्शन की वजह से अब गवर्नमेंट सर्वेंट्स के पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, उनको टिकट बुक करानी है तो इन्हीं दो एजेंट से करानी होगी, और सर ऐसे तो मार्केट में कॉम्पिटिशन ही खत्म हो गया, क्योंकि अब ये दोनों लोग जो भी अपनी कमीशन चार्ज करना चाहें वो करेंगे और कोई थर्ड पार्टी तो यहाँ पे इन्वॉल्व हो ही नहीं पाएगी, क्योंकि गवर्नमेंट ने साफ मना कर दिया कि हम आपको रिइंबर्समेंट ही नहीं देंगे। तो क्या ये ऐसा करना ठीक है? क्या ये कंपटीशन एक्ट के प्रोविजंस का वायलेशन नहीं है? ये सीसीआई से क्वेश्चन रेज किया गया, लेकिन सीसीआई ने क्या बोला, accordingly there was no agreement under the act. लेकिन जब ये सारे केस को इन्वेस्टिगेट किया गया तो पता लगा कि डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर ने एज सच इस टी वन टी टू के साथ कोई एग्रीमेंट नहीं किया, एज सच इनके बीच में कोई डीलिंग नहीं हुई है। ये तो सिर्फ क्या हो रहा था कि government servant different different agent से अपनी एयर टिकट बुक करवाते थे और इमेजिनरी फिगर्स कोट करके गवर्नमेंट से रीइंबर्समेंट ले लेते थे। डिफरेंट डिफरेंट मिली भगत हो जाती थी गवर्नमेंट सर्वेंट की और एजेंट्स की, डिफरेंट डिफरेंट एजेंट्स की, और वो डिफरेंट डिफरेंट प्राइसेस चार्ज करके गवर्नमेंट से रीइंबर्समेंट क्लेम कर लेते थे। और इस प्रैक्टिस को रोकने के लिए बहुत सारे अदर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स की तरफ से रिक्वेस्ट आई थी टू डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर। इस वजह से सर उन्होंने इन दो एजेंट्स को ऑथराइज किया।
क्या ऐसा करना ठीक है? तो यहाँ पे सीसीआई ने बोला कि इस वजह से कंपटीशन एक्ट के वायलेशंस नहीं हो रहे, इस वजह से इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखते हैं यहाँ पे कौन-कौन से सेक्शन हिट हो रहे हैं। तो एक सेक्शन 3 सबसेक्शन 1 जो ऑलरेडी हम ऊपर पढ़ चुके हैं, एक सेक्शन 3 सबसेक्शन 4 एक और यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको भी पढ़ लेते हैं कि क्या लिखा हुआ है। तो कहते हैं ध्यान से देखिए क्या लिखा है, any agreement amongst enterprises और पर्सन्स एट डिफरेंट स्टेजेस और levels of the production change, माफ करिएगा, डिफरेंट स्टेजेस और level of the production change in different markets. कहते हैं कोई एग्रीमेंट हो रहा है अमंग एंटरप्राइजेस और पर्सन्स डिफरेंट स्टेजेस पे या different levels of production change पे, in respect of production, supply, distribution, storage, sale और price of trade in goods और provision of services, it shall be an agreement in contravention of subsection 1 if such agreement causes or likely to cause an appreciable adverse effect on competition of India. लेकिन सीसीआई कहती है सर ये यहाँ पे लिखा हुआ है, ये जो, अ, एग्रीमेंट हो रहा है किसके बीच में हो रहा है, अ, डिफरेंट स्टेजेस और लेवल ऑफ प्रोडक्शन चेंज। लेकिन हमारे केस में ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि हमारे केस में डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर और ट्रेवल एजेंट्स का आपस में कोई लिंक ही नहीं बनेगा, तो हम उनको एक लेवल पे रख ही नहीं सकते। तभी देखते क्या लिखा है, in the present case an information has been filed by travel agent association of India. एक इन्फॉर्मेशन फाइल की गई थी, एक कंप्लेंट रादर फाइल की गई थी सीसीआई के पास under section 19 subsection 1 clause A of the competition act 2002। किसके against? Against department of expenditure government of India, जो पहली पार्टी थी। दूसरी पार्टी बालमेर लॉरी लिमिटेड, जो हमने बोला था हमारा ट्रेवल एजेंट नंबर 1 होगा गवर्नमेंट के बिहाफ पे, और एक अशोक ट्रेवल्स एंड टूर्स, ये हमारी अपोजिट पार्टी 2 है, ये हम ऐसे कह सकते हैं ट्रेवल एजेंट नंबर 2 है जिसको गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया है, alleging contravention of the provision of section 3 subsection 4 and section 3 subsection 1 of the act. और इन्होंने ये बोला था कि इन्होंने सेक्शन 3 सबसेक्शन 4 और सेक्शन 3 सबसेक्शन 1 का वायलेशन किया। सेक्शन 3 सबसेक्शन 4 क्या था हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, सेक्शन 3 सबसेक्शन 1 क्या हम ऑलरेडी पिछले केस में ही पढ़ चुके हैं, तो बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं है। हाँ, सेक्शन 19 सबसेक्शन 1 क्लॉज ए का रेफरेंस आया, वो देख लेते हैं। कहते हैं सेक्शन 19 कहता है the commission may inquire into any alleged contravention of the provisions contained in subsection 1 of section 3 और सबसेक्शन 1 of section 4। Section 4 subsection 1 dominant position की बात करता है। ऑल्दो शायद आप कंपटीशन एक्ट पढ़ भी चुके होंगे, बट नहीं भी पढ़ा तो डोमिनेंट पोजीशन के बारे में भी हम नेक्स्ट केसेस में पढ़ेंगे, तो अभी मैं उसको थोड़ा साइड में रखता हूँ। और हम ऐसे बोलते हैं कि सेक्शन 19 ये कहता है कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, जहां जहां भी वर्ड कमीशन लिखा होगा ना, इसका मतलब यहाँ पे सीसीआई है। कहते हैं सीसीआई इंक्वायरी कर सकता है किसी भी पर्टिकुलर मैटर की, अगर उसको लगता है कि एक पर्टिकुलर मैटर में सेक्शन 3 सबसेक्शन 1 का वायलेशन हुआ है, through on its own motion, या तो वो खुद सीसीआई को लगता है कि वायलेशन हुआ है तो वो इंक्वायरी कर सकता है, और, और on receipt of any information in such manner and accompanied by such fee as may be determined by regulations from any person, consumer और देयर एसोसिएशन और ट्रेड एसोसिएशन। और हम बोलेंगे हमारे केस में देखिए यहाँ पे ट्रेड एसोसिएशन है, क्योंकि travel agent association of India एक ट्रेड एसोसिएशन है जो ट्रेवल एजेंसीज के प्रोटेक्शन राइट के प्रोटेक्शन की बात करती है।
तो इसी, इसी सेक्शन 19 सब सेक्शन 1 के क्लॉज ए में लिखे ट्रेड एसोसिएशन वर्ड की वजह से इन्होंने एक इन्फॉर्मेशन फाइल की है, एक तरीके से कंप्लेंट फाइल की है सीसीआई के पास, और उन्होंने ये बोला है कि सर ये जो डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है, अ, विद ट्रेवल एजेंट नंबर 1 और विद ट्रेवल नंबर एजेंट 2, इन दोनों के साथ मिलकर इन्होंने एक एग्रीमेंट कर लिया है which is violative of section 3 sub section 4, तो इस वजह से उनके अगेंस्ट एक्शन लिया जाए और इस पर्टिकुलर ट्रैवल एजेंट को अपॉइंटमेंट की बात को कैंसिल किया जाए। ठीक है, कहते हैं T double A I, that is Travel Agent Association of India, company incorporated under Companies Act 1956. It is an association of travel agents with the primary objective to protect the interest of the travel and tourism industry and promotes its orderly growth and development. कहते हैं ये पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन, ये एसोसिएशन क्यों बनी है? सर ये एसोसिएशन है जो कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड है और इस एसोसिएशन का एक प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है to protect the interest of the travel and tourism industry, कि ये पर्टिकुलर एसोसिएशन किसके राइट्स को प्रोटेक्ट करना चाहता है, किसके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना चाहता है regarding the protection of travel and tourism industry and to promote its orderly growth and development, और इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री का डेवलपमेंट हो इसके लिए ये पर्टिकुलर, अ, एसोसिएशन काम कर रही है। To further this objective, uh, T double A I liaisons with the Ministry of Tourism, Government of India. और साथ ही साथ एजेंट्स के बिहाफ पे अगर गवर्नमेंट से कोई बात करता है तो वो यही पर्टिकुलर एसोसिएशन है। कहते हैं, ठीक है, कहते हैं D O E, Department of Expenditure, the nodal department of the Ministry of Finance. कहते हैं बहुत इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट है of Ministry of Finance in the central government which oversees the public financial management system. और ये इस डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर का ही काम है कि पब्लिक जो गवर्नमेंट का पैसा है वो किस तरीके से खर्च हो रहा है, क्या फाइनेंस मैनेज किया जाना है, ये D E, D O E का काम है। एंड मैटर्स कनेक्टेड और incidental to the finances of the government of India. और गवर्नमेंट के रिगार्डिंग जितने भी फाइनेंशियल स्टेप्स होते हैं वो इस डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन के थ्रू ही लिए जाते हैं। ठीक है, कहते हैं Balmer Lawrie is a government company, ये जो हमारा ट्रेवल एजेंट नंबर 1 है। कहते हैं ये बाल्मर लॉरी एक गवर्नमेंट कंपनी है under the Ministry of Petroleum and Natural Gas, Government of India, and Balmer Lawrie is stated to be one of the two exclusive travel agents which has been approved by DOE. और कहते हैं जो बाल्मर लॉरी ये जो कंपनी है गवर्नमेंट कंपनी, ये दो एजेंट्स में से एक कंपनी है जिसको डीओई ने ऑथराइज किया हुआ है। कहते हैं बाकी अगर बात रही दूसरी कंपनी की तो Ashok Travel is one of the divisions of the Indian Tourism Development Corporation. कहते हैं जो अशोक ट्रेवल है ये हमारे इंडियन टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन का एक यूनिट है, एक डिवीजन है। Uh, Ashok Travel is stated to be one of the largest travel and tour operators in India. कहते हैं सर जो ये अशोक ट्रेवल्स है ये एक one of the largest travel and tour operators in India है, providing other travel related services. And now Ashok Travel is the other travel agent approved by DOE. और कहते हैं पहले नंबर पे तो बाल्मर लॉरी थी जो दो ट्रैवल एजेंट्स में से एक ऑथराइज थी, और सेकंड नंबर पे अशोक ट्रेवल है जो एक अगेन ट्रैवल एजेंट है। ये ट्रैवल एजेंट नंबर 2 हो गया और ये ट्रैवल एजेंट नंबर 1 हो गया। ठीक है, जिनको डीओई ने ऑथराइज किया हुआ है। किसके लिए ऑथराइज किया हुआ आइए देखते हैं। क्या लिखा, on twenty fourth of March 2006 an office memorandum bearing this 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 number was issued by DOE on the subject of, कहते हैं 24 मार्च 2006 को डीओई ने एक मेमोरेंडम इशू किया regarding what? Regarding guidelines on air travel on official tours, purchase of air ticket from authorised agents. और इन रेगुलेशंस के थ्रू गाइडलाइंस इशू हुई कि अगर कोई भी पर्टिकुलर गवर्नमेंट ऑफिसर अपने ऑफिशियल टूर पे जाना चाहता है और उसको एयर ट्रेवल करनी है तो उसको एयर टिकट्स जो परचेज करनी है वो फ्रॉम ऑथराइज्ड एजेंट्स ही करनी होगी, by which it was stipulated that while utilizing air transport and the services of travel agents for booking air tickets, government employees have to exclusively utilize the services of either Balmer Lawrie or Ashok Travels to the exclusion of other travel agents across the nation. इसको बहुत इंपॉर्टेंट मार्क करिएगा क्योंकि यही मेन मेमोरेंडम की लाइन है जिसकी वजह से इशू क्रिएट हुआ है। और ऐसे बोला गया कि ये कंडीशन डाली जाती है सारे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के ऊपर। मैं अलग से हाईलाइट भी कर देता हूँ कुछ चीज़ों को। ये रिस्ट्रिक्शन सबके ऊपर नहीं डाली जा रही, सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के ऊपर डाली जा रही है कि अगर वो एयर ट्रांसपोर्ट की सर्विसेज या ट्रेवल एजेंट्स की सर्विसेज लेना चाहते हैं किसके लिए, फॉर बुकिंग एयर टिकट्स, तो उनके पास सिर्फ दो ही ऑप्शंस हैं, या तो बाल्मर लॉरी पे जाओ या फिर अशोक ट्रेवल्स के पास अपनी टिकट्स बुक कराओ। ठीक है, अब जो टी डबल ए आई था, now it has been stated that restricting the choice of government employees was opposed by the government employees. कहते हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉइज भी इस डिसीजन से खुश नहीं है क्योंकि कहीं ना कहीं उनको भी लगता है कि जो पहले वो धोखाधड़ी कर ले रहे थे अब नहीं कर पाएंगे। कहते हैं it has been stated that restricting the choice of government employees, क्योंकि अब गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के पास कोई चॉइस ही नहीं है तो उनकी चॉइस रिस्ट्रिक्ट हो गई है। It was opposed by the government employees and instances of many government employees using the services of private travel agents for booking of air tickets for official travels came to the notice of DOI. और डीओई कहती है इससे पहले भी हमारे पास बहुत सारे मैटर्स आए थे जहां government employees different private travel agents की सर्विसेज का यूज कर रहे थे for the booking of air ticket, तो हमने सिर्फ एक मेमोरेंडम इशू किया है, एक पॉलिसी बनाई है कि आप इन्हीं दोनों से लीजिए। हमने उनके साथ सीसीआई कोई एग्रीमेंट साइन नहीं किया है, हमने दोनों ट्रेवल एजेंट्स के साथ कोई एग्रीमेंट साइन नहीं किया हुआ कि इतना तुम लेना तो उसमें से हमको इतना देना, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। कहते हैं आगे लिखा है, they also received a large number of proposal from various administrative ministries of several PSUs and departments of the government of India for grant of ex post facto relaxation in the guidelines issued for air travel and official tours vide office memorandum. वो कहते हैं सर, डीओई कहती है सर ये हमने ऐसे ही कोई एक्शन नहीं ले लिया रैंडम बेसिस पे, इससे पहले भी हमारे पास बहुत सारी एप्लीकेशंस आई हुई हैं डिफरेंट डिफरेंट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से, पीएसयू से, और इसके रिगार्डिंग हमने ये डिसीजन लिया इस ऑफिस मेमोरेंडम के through. It was alleged that, एक एलिगेशन लगाया गया that by granting exclusive right to Balmer Lawrie and Ashok Travels through office memorandum and subsequent circulars, DOE had foreclosed. DOE had foreclosed competition in the market for travel agent services for booking air tickets in India and has restricted choice of government and public sector employees to only Balmer Lawrie and Ashok Travels. और ऐसा एलिगेशन लगाया है यहाँ पे टी डबल ए आई ने कि सर इस डिसीजन की वजह से, इस ऑफिस मेमोरेंडम की वजह से और इसके रिगार्डिंग कुछ सर्कुलर्स की वजह से मार्केट में कंपटीशन पूरी तरीके से खत्म हो गया और मार्केट में अब गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को कोई टिकट बुक करानी है तो उनके पास सिर्फ दो ही ऑप्शन हैं, बाकी ट्रेवल एजेंट्स के साथ तो गलत हो रहा है, लेकिन सीसीआई यहाँ पे क्या कहती है, कहते हैं the commission observe that DOE's principal activity appear to be in realm of policy making and interface with various ministries and not commercial in nature. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पे बोली है सीसीआई ने। सीसीआई कहती है अगर आप डीओई का मेन प्रिंसिपल एक्टिविटी जानें तो डीओई डिपार्टमेंट ऑफ, uh, एक्सपेंडिचर का जो मेन प्रिंसिपल एक्टिविटी है वो ये है कि वो पॉलिसी तैयार करें, पॉलिसी मेकिंग में काम करें and interface with various ministries and not commercial in nature. Sir DOE कोई कमर्शियल बिजनेस नहीं कर रही, डीओई कोई कमर्शियल एक्टिविटी नहीं कर रही, वो तो सिर्फ पॉलिसी तैयार करती है और वेरियस मिनिस्ट्रीज की, आ, बीच में जो खर्चे हो रहे हैं उनको रेगुलेट करती है। कहते हैं accordingly DOE can not be regarded as an enterprise in terms of section 2 clause H of the act. और सर डीओई कोई एक पर्टिकुलर एंटरप्राइज नहीं है इस कंपटीशन एक्ट के लिए, specially in relation to circulars which are impugned. और खास करके जो सर्कुलर्स आए हैं सर वो उनकी मिनिस्ट्रियल पावर के थ्रू दी गए हैं और वो जो सर्कुलर्स हैं वो किसी कमर्शियल नेचर के नहीं है, which is nothing but manifestation of government policy in relation to its availing of particular services as a consumer. और सर वो कुछ अलग नहीं है, वो सिर्फ गवर्नमेंट की एक पॉलिसी है जिसके बेसिस पे ये बोला गया है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉइज कौन सी सर्विसेज लें। अगर गवर्नमेंट कंज्यूमर है तो गवर्नमेंट खुद बताएगी अपने एम्प्लॉइज को कि आप यहाँ यहाँ से खर्च, आ, सर्विसेज अवेल करिए। कहते हैं the commission also noted that there does not seem to be any vertical relationship between DOE and Balmer Lawrie and Ashok Travels as DOE does not fall in any level of production chain in a market. कहते हैं इनके बीच में कोई पर्टिकुलर एज सच एग्रीमेंट नजर ही नहीं आता। क्यों? क्योंकि ये कहीं ना कहीं से डीओई इस मार्केट का पार्ट ही नहीं है, वो तो एक अलग यूनिट है, वो ट्रेवल एजेंसी और ट्रेवल एजेंट्स के बिजनेस का कहीं से दूर दूर तक उसका लेना देना नहीं। Lastly, the commission also observed that office memorandum and subsequent circulars are not in the nature of agreement pertaining to an economic activity. कहते हैं अगर हम इस ऑफिस मेमोरेंडम या सर्कुलर की बात करें तो ये कोई एग्रीमेंट नहीं है in terms of any economic activity, but they are only internal administrative decisions of the government to deal with a particular agency in the matter of securing air tickets. कहते हैं ये सर्कुलर्स कोई एग्रीमेंट नहीं है, ये सिर्फ खाली सिर्फ और एक इंटरनल एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन है जो गवर्नमेंट ने लिया है कि किससे किससे उसके गवर्नमेंट एम्प्लॉइज सर्विसेज अवेल करें। कहते हैं such policy, the such policy decision of the government enacting emanating through circulars cannot be termed as an agreement under the provisions of this particular act. और ऐसी पॉलिसीज के रिगार्डिंग ऐसे सर्कुलर्स को, ऐसे ऑफिस मेमोरेंडम को हम एग्रीमेंट डिक्लेयर नहीं कर सकते। तो कुल मिला के सीसीआई कहती है कि किसी भी तरीके से डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर ने कंपटीशन एक्ट का वायलेशन नहीं किया। तभी accordingly the commission held that as there was no vertical agreement between DOE, Balmer Lawrie and Ashok Travels under section 3 subsection 4, therefore there lies no contravention of the provisions of the Competition Act. क्योंकि जब इनके बीच में कोई एग्रीमेंट ही नहीं है तो सेक्शन 3 सबसेक्शन 4 तो बीच में आया ही नहीं। ठीक है, चलो अगले केस पे आते हैं। केस नंबर 3। केस नंबर 3 किसके बीच में बच्चे लिखा हुआ है? R H agro private limited versus State Bank of India and others. बच्चे देखो ध्यान रखना, जब भी मैं कोई नया केस स्टार्ट करता हूँ, अगर आपको लगे कि वो पुराना वाला केस आपको रिवाइज करना है तो जरूर से वीडियो को पॉज करके उसको रिवाइज कर लिया करो, है ना। ऑल्दो मैं आपको टाइम नहीं दे रहा, बट यूट्यूब के लिए वीडियो है, आप उसको पॉज करिए, आराम से रिवाइज करिए, फिर स्टार्ट कर लीजिएगा नए केस को, तो वो बहुत जरूरी है। वैसे ऑल्दो हम लोग लाइन बाय लाइन पढ़ रहे हैं तो कुछ छूटेगा नहीं, बट तुरंत के तुरंत रिवाइज कर लोगे तो it will be a great help, आपके लिए खुद ही आपको हेल्प हो जाएगी। चलो आगे बढ़ते हैं।
कहते हैं ये केस है किसके बीच में, कहते हैं R H agro private limited, हम कह देंगे एक कंपनी है सर, कंपनी है, और यहाँ पे है दूसरे नंबर पे आती है एक एस बी आई, और एस बी आई के साथ प्लस दो ऑर्गेनाइजेशंस और होंगे। कहते हैं ये डिस्प्यूट हुआ है एक कंपनी के बीच में और एस बी आई के बीच में। मैटर कहाँ पे है सर, सी सी आई पे। और कहते हैं इस पर्टिकुलर मैटर में क्या हो रहा है, तो कहते हैं सर इस पर्टिकुलर मैटर में हुआ क्या कि R H agro private limited ने एक सर्टेन अमाउंट ऑफ लोन लिया फ्रॉम एस बी आई और वो लोन नहीं रीपे कर पा रही to S B I. R H agro private limited ने लोन लिया फ्रॉम एस बी आई और एस बी आई को वो पैसा वापस नहीं कर पा रही। इस वजह से एस बी आई ने सारफेसी एक्ट में अपना राइट एक्सरसाइज करते हुए, क्योंकि एक नॉन परफॉर्मिंग एसेट हो गई है, क्योंकि R H agro private limited उसका पैसा नहीं वापस कर पा रही, तो S B I being a secured creditor, S B I being a secured creditor अपना राइट एक्सरसाइज करती है और वो बोलती है कि जिन सिक्योरिटी के बेसिस पे एस बी आई ने R H agro private limited को लोन दिया था, अब उस सिक्योर्ड एसेट्स को ऑक्शन के थ्रू सेल कर दिया जाए। लेकिन R H agro private limited ये कहती है कि सर एस बी आई ने दो कंपनीज के साथ मिलकर एक एग्रीमेंट कर लिया है और वो अपनी डोमिनेंट पोजीशन का मिसयूज कर रही है और वो उन दो कंपनीज को इस पर्टिकुलर एसेट को बेचने में फायदा कराना चाहती है, इस वजह से एस बी आई इस एक्शन को कंडक्ट कर रही है। क्या ऐसा कहना ठीक है? ध्यान से देखिए क्या है। कहते हैं CCI observes that a bank acting as per the remedies available to it under the SARFAESI Act for recovery can not be termed as a dominant entity. CCI ने साफ साफ अपना डिसीजन यहाँ पे क्या दिया है कि कोई बैंक अगर अपनी रेमेडीज के रिगार्डिंग, जो रेमेडीज उसको अवेलेबल है अंडर सारफेसी एक्ट, अगर वो अपनी रेमेडीज का एक्सरसाइज कर रहा है तो इस सिचुएशन में कहीं भी हम उस बैंक को एक डोमिनेंट एंटिटी नहीं बोल सकते। वो डोमिनेट नहीं कर रही सर, वो उसका राइट है, वो अपनी रेमेडीज अवेल कर रही है। लेकिन अगर एग्जाम्पल देते हैं सर, मान लीजिए कि ये एक ट्रेन है, मान लीजिए ये ट्रेन है और ट्रेन के बाहर से पाँच पैसेंजर्स खड़े हैं जो इस ट्रेन में जाना चाहते हैं, और इन पाँच पैसेंजर्स में से आप ऐसे कहते हैं कि एक पैसेंजर तो अंदर चला जाता है, चार को टीटी अंदर जाने नहीं देता। तो सर आप ऐसे बोल रहे हैं कि जो नंबर वन वाला पैसेंजर चला गया ना ट्रेन में, ये डोमिनेंट पोजीशन है इसकी, सर ये डोमिनेट कर रहा था, इसी वजह से टीटी ने इसको जाने दिया। अरे भैया इसके पास टिकट थी, इसके पास क्या थी, टिकट। अब इसके पास टिकट है तो टीटी इसको तो जाने ही देगा ना, अब इसकी कोई डोमिनेंट पोजीशन की वजह से थोड़ा ना जाने दे रहा है। आप चार के पास भी टिकट होती तो आपको भी जाने देता। तो यहाँ पे भी यही बोला गया कि बैंक अगर सारफेसी एक्ट में अपनी रेमेडीज अवेल कर रहा है तो it can not be said कि उसकी डोमिनेंट पोजीशन है इस वजह से वो ऐसा कर रहा है। नहीं, When it acts in accordance with the provision thereof, कहते हैं अगर वो सारफेसी एक्ट के सारे प्रोविजंस को फॉलो करके ऐसे कर रहा है तो फिर उसमें कोई गड़बड़ नहीं है, वो उसका राइट है। As it is acting in recovery of its funds money in order to mitigate losses in such transactions where account has been declared NPA. और वो ऐसा इसलिए कर रहा है क्योंकि उसने जिसको पैसा उधार दिया था उसने पैसा वापस नहीं किया, इस वजह से वो एक एनपीए बन गया है। एनपीए होने का मतलब नॉन परफॉर्मिंग एसेट हो गया है। अब कहीं ना कहीं से तो बैंक को रिकवरी करनी है, इस वजह से बैंक उसकी रिकवरी करना चाहता है।
कहते हैं केस हुआ क्या, आइए देखते हैं क्या लिखा है। कहते हैं the present information has been filed by Messrs R H Agro Overseas Private Limited, जो हमारे केस में इन्फॉर्मेंट है। Section 19 sub section 1 clause A को याद करिएगा, section 19 sub section 1 clause A को याद करिएगा। इस R H Agro Overseas Private Limited ने एक इन्फॉर्मेशन फाइल की है with the CCI through its authorised director under section 19 sub section 1 clause A of Competition Act 2002। किसके अगेंस्ट की है? अगेंस्ट एसबीआई जो अपोजिट पार्टी नंबर 1 है, अगेंस्ट पतंजलि आयुर्वेद जो अपोजिट पार्टी नंबर 2 है, अगेंस्ट इंटरनेशनल ट्रेडर जो अपोजिट पार्टी नंबर 3 है। ठीक है, मैंने बोला था एसबीआई प्लस टू पार्टीज हैं, तो ये प्लस टू पार्टीज हैं। Alleging contravention of the provision of section 3 and section 4 of the act. और ऐसा बोला गया कि इन्होंने सेक्शन 3 और सेक्शन 4 का सर वायलेशन किया है, तो इस वजह से जो आर एच एग्रो है, जो आर एच एग्रो है वो सीसीआई को रिक्वेस्ट करती है। वो किसको रिक्वेस्ट करती है? सीसीआई को, कि सीसीआई आप इस पर्टिकुलर मैटर को जरूर ध्यान से सुनिएगा, पढ़िएगा, समझिएगा और आप देखिए कि कहीं ना कहीं एसबीआई ने with Patanjali and international trader section 3 and section 4 का वायलेशन किया ऑफ कंपटीशन एक्ट। और सेक्शन 3 में उन्होंने क्या वायलेशन किया, वो कहने सर इन्होंने कॉल्यूसिव अरेंजमेंट बना लिया, एक एग्रीमेंट कर लिया सर, उस एग्रीमेंट के बेसिस पे ये ई ऑक्शन की एक्टिविटीज को टेम्पर करना चाहते हैं। देखिए कैसे क्या लिखा है, कहते हैं information was filed alleging that, एक इन्फॉर्मेशन जो फाइल किया आर एच एग्रो ने, उसमें उन्होंने एलिगेशन लगाया that SBI with Messrs Patanjali Ayurved group and international traders had entered into a collusive agreement under section 3 of the act in respect of the e-auction conducted by SBI to recover the outstanding dues from the informant. Sir R H Agro यहाँ पे ये कह रहा है कि सर इन तीनों ऑर्गेनाइजेशंस ने आपस में एक एग्रीमेंट कर लिया है और उस एग्रीमेंट की वजह से सर हमारी असेट्स को ऑक्शंस के थ्रू परचेज किया जा रहा है। कौन परचेज कर रहा है सर? एसबीआई बेच रहा है। ध्यान से सुनिएगा, ऑक्शन तो हो रही है सर, ऑक्शन तो हो रही है, ई ऑक्शन हो रही है सर। कौन कंडक्ट करवा रहा है? एसबीआई। क्यों कंडक्ट करवा रहा है? क्योंकि इसने आर एच एग्रो को एक लोन दिया था और आर एच एग्रो ने वो लोन अभी रीपे नहीं किया। एसबीआई कह रहे हैं हम तो सिक्योर्ड क्रेडिटर है, हमने तो भैया सिक्योरिटी ली हुई थी, तुम हमको पैसा नहीं दोगे, हम तुम्हारी सिक्योरिटी को सेल कर देंगे। सिक्योरिटी को क्या कर देंगे? सेल कर देंगे। अब सिक्योरिटी को अगर सेल करेंगे तो कोई तो खरीदार आएगा ना, और उस ऑक्शन में ये पतंजलि आ गई है और ये इंटरनेशनल ट्रेडर्स आ गए हैं। अब इन्फॉर्मेंट कह रहा है कि सर ये मेरी सिक्योरिटी को सेल करने के लिए एसबीआई ने, पतंजलि ने और इंटरनेशनल ट्रेडर ने एक अरेंजमेंट तैयार किया है, एक एग्रीमेंट कर लिया है जिसके थ्रू मेरी प्रॉपर्टीज को परचेज किया जा रहा है। ठीक है, कहते हैं सर एक और एलिगेशन लगाया गया इनके ऊपर, an allegation was also made that SBI and its official were abusing their dominated position under section 4 of the act. ऐसा बोला गया कि सर एसबीआई एक बहुत बड़ा बैंक है, ये अपनी डोमिनेंट पोजीशन का मिसयूज कर रहा है along with its officers. As regards allegation under section 3 of the act, any agreement, understanding, practice between businesses is scrutinized in respect of entities engaged in identical or similar trade of goods or provision of services. कहते हैं यहाँ पे सीसीआई के, अ, जो एलिगेशन लगाया है सेक्शन 3 के रिगार्ड, उसके लिए ऐसे बोला गया है कि कोई एग्रीमेंट होना चाहिए, कोई अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, कोई प्रैक्टिस होनी चाहिए बिटवीन डिफरेंट डिफरेंट बिजनेसेस, और उसको स्क्रूटनाइज किया जाता है कि कहीं ये लोग एक ही बिजनेस में इन्वॉल्व तो नहीं है, एंगेज्ड इन आइडेंटिकल और सिमिलर ट्रेड ऑफ गुड्स और प्रोविजन ऑफ सर्विस। अब ध्यान से देखिए, क्या जो काम पतंजलि करता है क्या वही काम एसबीआई भी करता है? कहते हैं सर बिल्कुल भी नहीं, ये तो बिल्कुल अपोजिट है। तभी लिखा in this case SBI together with Patanjali Ayurveda who is a bidder along with Messrs International Trader, who is also a bidder in e-auction, could not be said to be similarly placed or involved in the similar line of business or horizontally placed so as to fall within section 3 subsection 3. तो सर हम ये तो बिल्कुल भी नहीं कह सकते कि ये सर एक ही सिमिलर लाइन ऑफ बिजनेस में है। तो सर ये तो बात बिल्कुल खत्म हो जाती है कि सर ये बिल्कुल सिमिलर लाइन ऑफ बिजनेस में तो है ही नहीं, ये प्रोडक्शन चेन में कहीं आते ही नहीं है, क्योंकि एसबीआई पतंजलि आयुर्वेद से कोई लेना देना ही नहीं है, ना ही एसबीआई का इंटरनेशनल ट्रेडर से कोई लेना देना है, क्योंकि सर उनका काम ट्रेडिंग का है और एसबीआई का काम सर्विस सेक्टर का है, ठीक है। इवन अदरवाइज कहते हैं अगर और भी हम पॉइंट देखें तो the conduct of a secured creditor, who is this secured creditor? SBI, in affecting sale of an asset secured to it. कहते हैं यहाँ पे तो क्या हो रहा है कि जो सिक्योर्ड क्रेडिटर एसबीआई है वो तो खाली क्या कर रहा है, एक असेट को सेल कर रहा है, और वो भी एक ऐसी एसेट को सेल कर रहा है जो आर एच एग्रो ने खुद उसको सिक्योर करके दी है थ्रू एन ऑक्शन प्रोसेस। और इस पर्टिकुलर एसेट को कैसे बेचा जा रहा है, ऑक्शन के थ्रू बेचा जा रहा है, which could not be examined under the provision of section 3 subsection 3 clause D of the act. और इसको सर हम इस पर्टिकुलर, uh, सेक्शन 3 सबसेक्शन 3, uh, सब क्लॉज, uh, सेक्शन 3 सबसेक्शन 3 clause D of the competition act का वायलेशन नहीं मानते, क्योंकि सर एसबीआई कुछ ऐसा कर ही नहीं रहा जो कंपटीशन एक्ट का वायलेशन कर रहा हूँ। Regarding the allegation of violation of section 4, कहते हैं रही बात सेक्शन 4 की, सेक्शन 3 को तो हमने बिल्कुल दरकिनार कर दिया क्योंकि ना ही कोई एग्रीमेंट है और ना ही एसबीआई उस एग्रीमेंट के थ्रू कोई एक्टिविटी कर रहा है। रही बात सेक्शन 4 की, तो the CCI observe that a bank acting under the provision of SARFAESI act, SARFAESI act का फुल फॉर्म लिखा हुआ है सर, छोड़िए हमारे मतलब का काम नहीं है। यहाँ क्या बोला गया, सीसीआई ने ऑब्जर्व किया कि जो बैंक है वो अपने सारफेसी एक्ट के प्रोविजंस का यूज कर रहा है और attempting to recover the outstanding amount in the event of default by the borrower guarantor could not be termed as a dominated entity. और कहने बैंक तो खाली एक अटेम्प्ट कर रहा है अपने आउटस्टैंडिंग अमाउंट की रिकवरी करवाने के लिए फ्रॉम द बोरोवर। और अगर हम बोलें तो यहाँ पे बोरोवर गारंटर कौन है, तो यहाँ पे बोलेंगे R H agro. It is also noted that auction of primary security by a secured debtor for realization of funds cannot be said to be a transaction done in ordinary course of business. और सर जो ये ऑक्शन के थ्रू इस पर्टिकुलर कंपनी की, अ, फंड्स रियलाइज किए जा रहे हैं इस पर्टिकुलर कंपनी से या इस पर्टिकुलर कंपनी की सिक्योरिटी को बेच के जो फंड्स रियलाइज किए जा रहे हैं, ये कोई ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस नहीं है, ये रोज का काम थोड़ी ना, ये नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस है ही नहीं। Therefore the sale of security of an account declared NPA is a remedy available to a secured creditor under the provision of SARFAESI act. और ये तो सिर्फ इस एसबीआई को एक बीइंग अ सिक्योर्ड क्रेडिटर एक रेमेडी दी गई है कि उसने जिसको लोन दिया क्योंकि वो रीपे नहीं कर पाया तो उसे रिकवरी कर सके। The Commission observed further that a bank acting as per the remedies available under SARFAESI Act for recovery could not be termed as dominant entity when it acts in accordance with the provision thereof. किसके प्रोविजन? सारफेसी के प्रोविजन।
किसके प्रोविजन? सारफेसी के प्रोविजन। कहते हैं अगर बैंक सारफेसी के प्रोविजंस को फॉलो करते हुए अपनी एक्टिविटी कर रहा है तो हम यहाँ ये बिल्कुल नहीं बोलेंगे कि वो डोमिनेंट पोजीशन पे है। And as it is acting in recovery of its funds money in order to mitigate losses in such transaction. और यहाँ पे एसबीआई सिर्फ इसलिए कर रहा है क्योंकि अगर एसबीआई ऐसा नहीं करेगा तो वो सारे लॉसेज एसबीआई को झेलने पड़ जाएंगे और ऐसे तो हर कोई लोन लेगा और पैसा वापस नहीं करेगा। Accordingly, on 14th of, uh, May 2020, the commission found no prima facie case as on auction transaction initiated by a bank और financial institution as a secured creditor for the purpose of recovery. इस वजह से किसी भी तरीके का कंपटीशन एक्ट का वायलेशन यहाँ पे नहीं माना गया, क्योंकि बैंक तो अपने राइट्स को एक्सरसाइज कर रहा था जो कहाँ दिए हुए थे, सारफेसी एक्ट। ठीक है, तो यहाँ पे बच्चे हमारे तीन केसेस कंप्लीट होते हैं। Now coming up on the fourth case which will be the last case of this particular class. इसके बाद हमारा ये पर्टिकुलर चैप्टर में चार केसेस कंप्लीट हो जाएंगे और नेक्स्ट क्लास में हम ये पर्टिकुलर चैप्टर भी पूरी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। चलो, तो now what is this case number 4? कहते हैं केस नंबर 4, आइए देखते हैं क्या है। कहते हैं यह है CCI versus Bharti Air Airtel limited and others. और यहाँ पे बच्चे सीसीआई ना लिख के यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट कर लीजिएगा। ये पर्टिकुलर मैटर कहाँ पे चल रहा है बच्चे? सुप्रीम कोर्ट में। और कहते हैं सुप्रीम कोर्ट में दो पार्टीज पहुंची हैं, कौन कौन? एक तो सीसीआई खुद और साथ में, अ, एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया। और यहाँ सीसीआई के साथ ना, अ, रिलायंस जियो भी पहुंचा है। अब ध्यान से देखिएगा, ये पर्टिकुलर मैटर है टेलीकॉम इंडस्ट्री के रिगार्डिंग, और टेलीकॉम इंडस्ट्री की सारी कंपनियां हैं Airtel, Vodafone, Idea, Reliance Jio. You all must be aware about these companies. और यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट के सामने ये पर्टिकुलर मैटर पहुंचा है, ये सीसीआई प्लस रिलायंस जियो लेकर आई है। किसके अगेंस्ट? एयरटेल, वोडाफोन और आइडिया कंपनी के अगेंस्ट। ठीक है, आइए देखते हैं क्या है। पहले हम ऊपर के, अ, डिसीजन को नहीं पढ़ेंगे, पहले इस पर्टिकुलर मैटर को समझते हैं कि क्या है। कहते हैं ध्यान से समझना। कहते हैं जियो आया जब, तो जियो आने के बाद ये एयरटेल, वोडाफोन और आइडिया, इन तीनों के बुरे दिन शुरू हो गए। क्योंकि जब रिलायंस जियो आया तो रिलायंस जियो ने इन तीनों की मार्केट को पूरी तरीके से, पूरी तरीके से एक तरीके से हम बोलेंगे उनका विनाश कर दिया। क्यों? क्योंकि पहले ये मनचाहे प्राइजेस चार्ज करते थे, इतने महंगे SMS pack, data pack, talk times होते थे। जियो के आने के बाद पूरी मार्केट एकदम चीप रेट पर पहुंच चुकी। जियो ने ऐसा एलिगेशन लगाया कि सर इन तीन कंपनियों ने आपस में एक एग्रीमेंट कर लिया है। ठीक है, अब इन तीनों एग्रीमेंट, इन तीनों कंपनीज ने एग्रीमेंट कर लिया है, इस वजह से वो सीसीआई से कहती है इस पर्टिकुलर एग्रीमेंट के रिगार्डिंग इन्वेस्टिगेशन करिए। लेकिन ये तीनों ही कंपनियां हाईकोर्ट में चली जाती हैं और हाईकोर्ट से कहती हैं कि सर सीसीआई के पास तो हमारे टेलीकॉम इंडस्ट्री के रिगार्डिंग मैटर को डील करने की पावर ही नहीं। सर जो रिलायंस जियो इस पर्टिकुलर मैटर को लेके गया कहां पे? सीसीआई के पास। सर सीसीआई के पास जुरिस्डिक्शन ही नहीं है, क्योंकि हमारे ये जितने टेलीकॉम रिगार्डिंग मैटर्स हैं ये तो ट्राई के, अ, अंडर आते हैं। Sir TRAI, telecom regulatory authority of India, sir ये तो ट्राई को डील करना चाहिए, सीसीआई के पास इस पर्टिकुलर नेचर की मैटर को डील करने की पावर नहीं। आइए देखते हैं क्या हुआ, ध्यान से देखिए। क्या लिखा, Supreme Court held that the Competition Act is a special statute and if there is anti competitive conduct सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला? सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि कंपटीशन एक्ट एक स्पेशल नेचर ऑफ लेजिस्लेचर है and if there is any anti competitive contract, और कहते हैं अगर कोई भी नेचर का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है which is anti competitive, then it is within the exclusive domain of the CCI to examine and rule upon it. तो कहते हैं अगर किसी भी नेचर का कॉन्ट्रैक्ट हुआ या एग्रीमेंट हुआ है जो कंपटीशन के अगेंस्ट है, तो इन दैट सिचुएशन भले ही वो किसी भी सेक्टर का हो, वो किसी भी फील्ड का हो, सीसीआई के पास एक्सक्लूसिव पावर है उस पर्टिकुलर नेचर ऑफ मैटर को डील करने की। ठीक है, even if TRAI finds anti competitive conduct, कह रहे मान लीजिए टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी को भी लगता है कि यस टेलीकॉम इंडस्ट्रीज ने आपस में एक एक एग्रीमेंट कर लिया है विच इज एंटी कॉम्पिटिटिव, कहते हैं पॉसिबल है, लेकिन its power would be limited to the action under the TRAI act alone. लेकिन जो ये ट्राई इस पर्टिकुलर एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट को असर्टेन करेगा वो सिर्फ अपने ट्राई एक्ट में कर सकता है, लेकिन कंपटीशन एक्ट जो बना हुआ है और जो सीसीआई वो एक special nature of authority hold करती है in particular nature of matters को डील करने के लिए। ठीक है, अब अभी अभी ऊपर वाला पैराग्राफ देखते हैं क्या लिखा है। Section 26 sub section 1 of the competition act is administrative in nature and further that it was merely a prima facie opinion directing the director general to carry the investigation, the high court would not be competent to adjudge the validity of such an order on merits. कहते हैं हाई कोर्ट ने सीसीआई को मना कर दिया कि आप ऐसे मैटर्स को डील नहीं कर सकते। यहाँ सुप्रीम कोर्ट कहती है कि सेक्शन 26 में जब हम ऐसे पढ़ते हैं कि सीसीआई ने प्राइमा फेसी देखा कि हाँ लग रहा है कि वायलेशन हुआ है किसी प्रोविजन का अंडर कंपटीशन एक्ट, तो इन्वेस्टिगेशन के लिए डायरेक्टर जनरल को मैटर ट्रांसफर कर देती है। हम ऊपर भी पढ़कर आए, कहते हैं सिर्फ सीसीआई ने इन्वेस्टिगेशन के लिए मैटर डायरेक्टर जनरल को ट्रांसफर किया, इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी के अगेंस्ट कोई एलिगेशन लगा दिया, ये तो अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। और हाई कोर्ट अगर ऐसी सीसीआई की पावर को रिस्ट्रिक्ट करता है तो सर हाई कोर्ट से गलती हुई है, ऐसा नहीं हो सकता। आइए देखते हैं क्या है। कह रहे हैं यहाँ पे हाई कोर्ट की पूरी गलती नहीं मानी जाएगी, कुछ डिसीजन ठीक माने जाएंगे, कुछ में क्लैरिफिकेशन देगी सुप्रीम कोर्ट। देखते हैं क्या है। कहते हैं लिखा रिलायंस जियो इन्फोकॉम लिमिटेड, जिसको हम शॉर्ट में बोल रहे हैं R G I L, R G I L Reliance Jio Infocomm Limited has filed information under section 19 subsection 1 of the Competition Act before the CCI alleging anti competitive agreement और cartel having been formed by three major telecom operators, which is Bharti Airtel Limited, Airtel Limited, Vodafone India Limited, Idea Cellular Limited. इनको हम शॉर्ट में बोलेंगे incumbent dominant operators. Sir Reliance Jio के आने से पहले यही मार्केट को डोमिनेट करते थे। ठीक है सर, रिलायंस जियो ने 19 सेक्शन 19 सबसेक्शन 1 में अपना राइट यूज करते हुए एक इन्फॉर्मेशन फाइल की, एक इन्फॉर्मेशन कंप्लेन फाइल की टू सीसीआई, और सीसीआई को बोला है कि सर एलिगेशन लगा रहे हैं हम इन तीन कंपनीज के ऊपर कि इन तीनों कंपनीज के बीच में या तो कार्टेल है या इन तीनों के बीच में कोई एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट है, और ये तीनों लोग अपनी इस पर्टिकुलर मार्केट का फायदा उठा रहे हैं। These cases were registered by CCI. CCI ने इन केसेस को रजिस्टर कर लिया। सीसीआई को लगता है कि चलो ये पर्टिकुलर मैटर में इन्वेस्टिगेशन तो बनती है। तभी लिखा as per section 26 of the Competition Act, on receipt of such an information CCI has to form an opinion as to whether there exist a prima facie case और नॉट. सीसीआई को ओपिनियन बनाना था कि कहीं प्राइमा फेसी केस एग्जिस्ट करता है या नहीं करता, और उन्होंने बोला यस करता है।
If it is of the opinion that there exist a prima facie case, अगर सीसीआई को लगता है कि हाँ प्राइमा फेसी केस है, तो the CCI directs the director general to cause an investigation to be made into the matter. तो सीसीआई उस सिचुएशन में क्या करता है, डायरेक्टर जनरल को मैटर ट्रांसफर करता है और बोलता है आप इस पर्टिकुलर मैटर पे इन्वेस्टिगेशन करिए। अपार्ट फ्रॉम आईडीओस, आईडीओस कौन है? Incumbent dominant operator. Certain allegation were also made against the Cellular Operator Association of India. कहते हैं आईडीओ पे तो ये पर्टिकुलर एलिगेशन लगा ही लगाए, साथ ही साथ Cellular Operator Association of India जो इस पर्टिकुलर सेल्यूलर ये टेलीकॉम इंडस्ट्री का एसोसिएशन है उसके ऊपर भी ये पर्टिकुलर एलिगेशन लगाए गए। ठीक है, कहते हैं the CCI issued notice to these parties and after hearing to RJIL, the aforesaid cellular companies and COAI, it passed a common order dated 21st of April 2017 in all these cases by holding a view that prima facie case exists and an investigation is warranted into the matter. कहते हैं सीसीआई ने इन सारे मैटर्स को समझा, इंफॉर्मेशन जो आई थी जियो की तरफ से उसको समझा, इन तीनों पार्टीज की बातों को सुना, एक हियरिंग कंडक्ट करवाई, सारी पार्टीज को बुलाया, सब पार्टीज से बात की, कन्वर्सेशन हुई और सीसीआई को लगता है प्राइमा फेसी तो लगता है कि इन्वेस्टिगेशन की रिक्वायरमेंट है और इसी वजह से उन्होंने डीजी के पास ये पर्टिकुलर मैटर ट्रांसफर कर दिया कि आप इन्वेस्टिगेशन करिए। कहते हैं it accordingly directed the director general to cause investigation in the case, और इसीलिए डायरेक्टर जनरल को यहाँ पे दे दिया गई पावर कि आप इन्वेस्टिगेशन करिए, क्योंकि सीसीआई को ऐसा लगता है कि हो सकता है शायद कहीं ना कहीं लग रहा है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है, कोई वायलेशन हुआ है। कहते ठीक है। कहते हैं आगे लिखा, writ petitions came to be filed by the Bharti Airtel Limited, Vodafone India Limited, Idea Cellular Limited and COAI, Cellular Organisation, Cellular Operator Association of India. कहते हैं जैसे ही डायरेक्टर जनरल को इन्वेस्टिगेशन के लिए बोला गया, इन तीन कंपनीज जो भारती एयरटेल लिमिटेड, आइडिया, वोडाफोन, खलबली मच गई और साथ ही साथ Cellular Operator Association of India में भी खलबली मच गई और इन चारों लोगों ने रिट पिटीशन फाइल कर दी कहां पे, हाई कोर्ट में। और क्या बोला before the Bombay high court, और उन्होंने क्या प्रे किया, and prayed for quashing of the aforesaid order. कहते हैं सर इस पर्टिकुलर डायरेक्टर जनरल के जो इन्वेस्टिगेशन के ऑर्डर सीसीआई ने दिए हैं इसको क्वैश कर दिया जाए, कैंसिल कर दिया जाए, and consequential action proceeding on the ground that CCI did not have any jurisdiction to deal with such a matter. और सर इन सब पर्टिकुलर सीसीआई और डीजी को इस पर्टिकुलर इन्वेस्टिगेशन के लिए और इस पर्टिकुलर एक्शन के लिए रोक दिया जाए, क्योंकि सर इनके पास पावर ही नहीं है इस पर्टिकुलर मैटर को डील करने की। केस समझ में आ गया तक? हाँ सर समझ में आ गया। सर सिचुएशन ये है कि जियो पहुंचा सीसीआई के पास, सीसीआई ने इंक्वायरी कंडक्ट की, प्रीलिमिनरी इंक्वायरी करी, उसमें पता लगा कि आइडिया, एयरटेल और वोडाफोन इनके बीच में शायद कार्टेल हो सकता है, शायद इन्होंने कोई वायलेशन किया हो और इस वजह से इन्होंने डायरेक्टर जनरल के पास इन्वेस्टिगेशन के लिए पर्टिकुलर मैटर भेज दिया। लेकिन एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन ये सब सेटिस्फाइड नहीं है, ये पहुंच गए बॉम्बे हाई कोर्ट पे और उन्होंने एलिगेशन क्या लगाया कि सर ये तो हमारा टेलीकॉम रेगुलेटरी मैटर है, इसमें सीसीआई का क्या काम, सीसीआई एज सच इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकती, इसलिए बॉम्बे हाई कोर्ट आप सीसीआई को बोलिए कि इस इन्वेस्टिगेशन को तुरंत रुकवाए।
कहते हैं अब यहाँ पे बॉम्बे हाई कोर्ट क्या कहती है, देखो लिखा है judgment of honourable Bombay high court, ये क्या कहती है, कहते हैं the matter was heard and vide judgment dated September 21 2017। कहते हैं मैटर को सुना गया और 21 सितंबर 2017 को high court has allowed this writ petitions, high court ने इन रिट पिटिशंस को एक्सेप्ट किया and quashed that is set aside the order dated 21st of April 2017 passed by CCI and consequently, uh, notices issued by DG of the CCI have also been quashed. और ये सबसे बड़ी गड़बड़ वाली बात हो गई। हाई कोर्ट ने क्या बोला कि सच में सीसीआई आपके पास इस पर्टिकुलर नेचर को मैटर को डील करने की पावर नहीं है, डायरेक्टर जनरल की इन्वेस्टिगेशन को तुरंत रोका जाए, सीसीआई को एक्शन लेने से रोका जाए। The Bombay High Court in the impugned judgment has thus inter alia held as under. और सीसीआई, अ, सीसीआई के अगेंस्ट या डायरेक्टर जनरल के अगेंस्ट, या हम ऐसे बोल सकते हैं कि कंपनीज के फेवर में बॉम्बे हाई कोर्ट ने क्या बोला, ये जजमेंट सुनाई। क्या पहले पॉइंट पे, Competition Commission of India had no jurisdiction in view of the Telecom Regulatory Authority of India Act 1997 and the authorities and regulation made thereunder. पहले पॉइंट में बोला गया कि सीसीआई तुम्हारे पास जुरिस्डिक्शन नहीं है, no jurisdiction to deal with the matters which are related to Telecom Regulatory Authority of India. ठीक। Second number, CCI could exercise jurisdiction only after proceeding under TRAI Act had concluded attained finality. And this is the most important one. Bombay High Court की इस बात को सुप्रीम कोर्ट ने भी सही माना। सुप्रीम कोर्ट ने भी यहाँ पे यही बोला। और बॉम्बे हाई कोर्ट ने यहाँ पे क्या बोला, बॉम्बे हाई कोर्ट कहती है सीसीआई तुम इन्वेस्टिगेशन कर सकती हो, तुम अपने जुरिस्डिक्शन का यूज कर सकती हो, लेकिन तब जब ट्राई अपना मैटर कंप्लीट कर ले, अपनी इंक्वायरी कंडक्ट कर ले। जब तक ट्राई अपना मैटर कंडक्ट नहीं करता, अपनी इंक्वायरी खत्म नहीं करता, सीसीआई तुम बीच में नहीं आओगे। इसका मतलब पहले पॉइंट में तो ये बोल दिया गया कि सीसीआई के पास जुरिस्डिक्शन ही नहीं है, लेकिन दूसरे पॉइंट में ये बोला गया कि ट्राई पहले अपनी इंक्वायरी कर ले, फाइनल डिसीजन पे आ जाए, उसके बाद तुम सीसीआई अपना राइट एक्सरसाइज करना। सुप्रीम कोर्ट कहती है ये पॉइंट बिल्कुल ठीक है। The order dated 21st of April 2017 passed under section 26 subsection 1 of the Competition Act was not an administrative discretion. हाँ, यहाँ गलती कर दी। बॉम्बे हाई कोर्ट कह रही है कि सो सेक्शन 26 सबसेक्शन 1 में सीसीआई ने डायरेक्टर जनरल को इन्वेस्टिगेशन के लिए मैटर ट्रांसफर किया है, ये कोई एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन नहीं है। लिखा है it is not an administrative decision but it is a quasi judicial one that finally decided the rights of parties and caused serious adverse consequences because a detailed hearing had been given and many materials had been tendered in the course of hearing. क्योंकि यहाँ बॉम्बे हाई कोर्ट कहती है कि सीसीआई ने डायरेक्ट कोई पर्टिकुलर मैटर डीजी के पास ट्रांसफर नहीं कर दिया, उससे पहले हियरिंग हुई थी सीसीआई में, सारे मैटर्स को सीसीआई के सामने रखा गया था और सीसीआई को, सीसीआई के डीजी को मैटर ट्रांसफर करने का मतलब है कि इस हियरिंग में सीसीआई को लगता है कि इन कंपनियों ने गड़बड़ की है, इसलिए बॉम्बे हाई कोर्ट कहती है सीसीआई ऐसा नहीं कर सकती। अब इन तीन पॉइंट में ये पॉइंट गलत लगता है, ये पॉइंट भी गलत लगता है, लेकिन ये पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है। बॉम्बे हाई कोर्ट का ये पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है। अब जैसे ही बॉम्बे हाई कोर्ट ने डीजी की इन्वेस्टिगेशन को कैंसिल किया और ऐसे ऐसे ऑर्डर सुनाए, जियो भी परेशान, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया भी परेशान, वो कहती है बताओ ये तो गड़बड़ है, तभी उन्होंने कहा अपील फाइल कर दी सुप्रीम कोर्ट। कहते Reliance Jio Infocomm Limited is not happy with the aforesaid outcome. Outcome किसका? बॉम्बे हाई कोर्ट का। Even the Competition Commission of India feels aggrieved. और यहाँ सीसीआई को भी लगता है कि सर यहाँ पे बॉम्बे हाई कोर्ट से गलती हो गई है, therefore CCI has impugned this decision. इसलिए सीसीआई ने इस डिसीजन के अगेंस्ट चार स्पेशल लीव पिटीशन फाइल की before Supreme Court of India, while one another has been filed by Reliance Jio. तो यहाँ पे एप्लीकेशन लगाई गई कहाँ पे? सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। अब हमारे पास इस पर्टिकुलर केस का एंड मैटर आता है और उसके बाद हम इस पर्टिकुलर मैटर को कंप्लीट करेंगे और देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला। कहते हैं ऑब्वियसली, ध्यान से पढ़िएगा लाइन को, all the aforesaid functions not only come within the dominate of CCI, TRAI is not at all equipped to deal with the same. कहते हैं इस बात को तो तुम भूल ही जाओ कि सीसीआई इन फंक्शंस को कैरी ऑन नहीं कर सकती, बिल्कुल कर सकती। दूसरी चीज, साथ ही साथ ट्राई इन सब मैटर को डील नहीं कर सकती, ये बात बिल्कुल ठीक है। सुप्रीम कोर्ट पहली लाइन पे कहती है कि ये तो बात तो तुम भूल ही जाओ कि सीसीआई ये फंक्शन परफॉर्म नहीं कर सकती, बिल्कुल कर सकती है, और ट्राई ऐसे मैटर को डील नहीं कर सकती, ये बिल्कुल सच बात है, सत्य वचन है। Even if TRAI also returns a finding that a particular activity was anti-competitive, its power would be limited to the action to be taken there under TRAI Act alone. कहते हैं मान लो अगर ट्राई ये कह भी देती है कि ये जो पर्टिकुलर तीन कंपनीज हैं या जो ये कंज्यूमर, अ, जो Cellular Operation Association of India है, इनके बीच में कोई एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट है भी, तो भी ट्राई सिर्फ ट्राई एक्ट में ही एक्टिविटी करेगी ना, वो ट्राई एक्ट से तो बाहर जा ही नहीं सकती। लेकिन सीसीआई एक स्पेशल नेचर की अथॉरिटी है जो कंपटीशन एक्ट से गवर्न होती है। तभी लिखा it is only the CCI which is empowered to deal with the same anti competitive act from the lens of the Competition Act. कहते हैं लेकिन ट्राई कंपटीशन एक्ट में अपनी जुरिस्डिक्शन एक्सरसाइज नहीं कर सकता, कंपटीशन एक्ट में तो jurisdiction Competition Commission of India ही करेगी। If such activities offend the provisions of the Competition Act as well, the consequences under the Act would also follow. और सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अगर कोई एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट है जो ट्राई में कवर हो या ना हो, लेकिन वो कंपटीशन एक्ट में अगर कवर हो गया तो भैया सीसीआई के पास पूरी पावर है। Therefore, the contention of IDOs incumbent, यहाँ ऊपर हम लोगों ने पढ़ा था ना आईडीओ कौन थे बच्चे, देखो यहाँ लिखा हुआ था, हम लोगों ने यहाँ मार्क नहीं किया, हाँ ये किया तो है। इनकम्बेंट एंड डोमिनेंट ऑपरेटर्स कहते हैं, अब इनके जो एलिगेशन यहाँ लगाए जा रहे हैं ध्यान से देखिएगा, that the jurisdiction of CCI stands totally ousted can not be accepted. कहते हैं इसलिए जो ये कंटेंशन लगाया है एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन ने कि सीसीआई के पास इस पर्टिकुलर मैटर को डील करने की पावर नहीं है, ये तो बिल्कुल ही गलत है, बिल्कुल बेसलेस है। कहते हैं in so far as the nuance exercise from the stand point of view of Competition Act is concern, कह रहे हैं अगर हम कंपटीशन एक्ट को ध्यान में रखते हुए बोलें तो the CCI is the experience body in conducting competition analysis. कहते हैं सीसीआई एक ऐसी इकलौती बॉडी है, एक ऐसी एक्सपीरियंस बॉडी है जो कंपटीशन से रिलेटेड मैटर्स को डील करती है।
Further, CCI is more likely to opt for structural remedies, which would lead the sector to evolve a point where sufficient new entry is induced, thereby promoting genuine competition. कहते हैं सब छोड़िए, सीसीआई एक ऐसी अथॉरिटी है जो ऐसी रेमेडीज देगी जो कंपटीशन को मार्केट में प्रिवेल होने देगी, क्योंकि कंपटीशन एक्ट के अंडर सीसीआई के पास मेन मुद्दा ही यही है, वो तो मैटर ही खाली ऐसे डील करती है, उसको तो इसके अलावा कुछ आता ही नहीं। This specific and important role assigned to CCI cannot be completely wished away and the comity between the sectoral regulator and the market regulator is to be maintained. और आप ऐसे सोचें कि सिर्फ ट्राई की वजह से हम सीसीआई से ये सारी पावर्स छीन लें, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता भी है तो एक हार्मनी क्रिएट करनी होगी बिटवीन ट्राई एंड सीसीआई, दोनों में हार्मनी क्रिएट करके चलिए, दोनों को सेपरेटली डील ना करिए। कहते हैं we thus do not agree with the appellants that CCI could have dealt with this matter at this stage itself without availing the inquiry by TRAI. कहते हैं हाँ, कहते हैं एलिगेशन लगाया, we thus do not agree with the appellant that CCI could have dealt with this matter at this stage itself without availing the inquiry of TRAI. यहां पे एपेलेंट कौन है बच्चे, ध्यान से सुनना, एपेलेंट है सीसीआई। कहते हैं सुप्रीम कोर्ट कहती है ये कंटेंशन तो सीसीआई का भी गलत है कि वो ट्राई की इंक्वायरी खत्म होने से पहले ही अपनी इंक्वायरी कराना चाहते हैं, ये गलत है। ये हमने ऊपर भी बोला था कि बॉम्बे हाईकोर्ट ने बिल्कुल सही बात बोली थी कि पहले ट्राई अपने फाइनल डिसीजन पे आ जाए, उसके बाद सीसीआई आप अपनी पावर्स को एक्सरसाइज करिएगा, ये बिल्कुल ठीक है। अगर सीसीआई ऐसे कहती है कि ट्राई को हम मानते ही नहीं और हम अपना डिसीजन सुनाएंगे, तो भाई ये गलत है। तो सीसीआई का ये कंटेंशन गलत है। सीसीआई पहले ट्राई की रिपोर्ट का वेट करे, उसके बाद अपनी पावर का एक्सरसाइज करे। We also do not agree with the respondent that insofar as the telecom authority is concerned, that telecom sector is concerned, jurisdiction of CCI under the Competition Act is totally outside. ये भी गलत है। कहते हैं जो एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन कह रही है, उनका भी पॉइंट गलत है। वो तो साफ साफ कह रहे हैं कि सर ये particular matter telecom regulatory authority से रिलेटेड, तो ट्राई ही डील करे, सीसीआई के पास पावर ही नहीं है। गलत है sir. In nutshell, that leads to the conclusion that view taken by High Court is perfectly justified. इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि जो हाई कोर्ट का पॉइंट नंबर 2 था, हाई कोर्ट का मार्क कर देता हूं मैं यहाँ पे, जजमेंट का पॉइंट नंबर 2 था, वो बिल्कुल बिल्कुल करेक्टली मेंशन किया गया था। तो हाई कोर्ट इस चीज से बिल्कुल गलत नहीं बोलती कि हाई कोर्ट ने बोला था पहले ट्राई अपनी रिपोर्ट दे, फिर सीसीआई इस मैटर को डील करे। It was submitted that promotion of competition and prevention of competitive behavior may not be high, uh, may not be high on the change of sectoral regulator, which makes it prone to regulatory capture, and therefore CCI is competent to exercise its jurisdiction from the standpoint of view of Competition Act. कह रहे हैं कंपटीशन के प्रमोशन के लिए, for the promotion of competition, competitive adverse competitive behavior को मार्केट में रोकने के लिए, स-, अगर कोई रे-, सेक्टोरल रेगुलेटर है, जैसे हमारे केस में ट्राई है, तो वो अपनी पावर को एक्सरसाइज करे, लेकिन हम सीसीआई को रोक नहीं सकते अपनी पावर से यूज करने के लिए, क्योंकि मैटर है कंपटीशन के रिगार्डिंग, तो सीसीआई को तो इन्वॉल्व होना ही पड़ेगा।
However, having taken note of the skillful exercise which the TRAI is supposed to carry out, such a comment which is TRAI may not be may not be appropriate. कहते हैं ये तो गलत होगा कि ट्राई अप्रोप्रिएट नहीं है, ट्राई इस के रिगार्डिंग अपनी रिपोर्ट फाइल करे, फिर सीसीआई चेक करेगी, लेकिन अल्टीमेट अथॉरिटी तो सीसीआई होगी। No doubt, as commented by the Planning Commission its report of February 2007, a sectoral, a sectoral regulator may not have an overview of the economy as a whole which the CCI is able to fathom. और ये बात सच है कि ट्राई सिर्फ अपने टेलीकॉम रेगुलेटरी पावर्स के अकॉर्डिंग उस पर्टिकुलर मैटर को देखेगा, वो तो सिर्फ टेलीकॉम सेक्टर के लेंस से देखेगा, लेकिन कंपटीशन जो सीसीआई है वो कंपटीशन एक्ट को सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी को कंसिडर करते हुए एनालाइज करेगा। Therefore, our analysis does not bar the jurisdiction of CCI altogether, but only pushes it to at a larger st-, at a later stage after TRAI has undertaken necessary exercise in the first place, which it is more suitable to carry out. तो सुप्रीम कोर्ट फाइनली यहाँ पे अपने डिसीजन पे आती है कि हम ये तो नहीं कहते कि सीसीआई के पास इस पर्टिकुलर मैटर को डील करने की पावर नहीं है, बिल्कुल जुरिस्डिक्शन है, बस हम उनकी पावर को थोड़ा सा डिले कर रहे हैं, क्योंकि हम ऐसा बोल रहे हैं कि पहले ट्राई अपनी रिपोर्ट दे दे, अपना फाइनल डिसीजन दे दे, फिर सीसीआई अपना रोल प्ले करे। At the same time, since we are upholding the order of the High Court on the aspect that the CCI could exercise jurisdiction only after proceedings under the TRAI Act had concluded attained finality, तो बॉम्बे हाई कोर्ट के डिसीजन को बिल्कुल फाइनल मानती है सुप्रीम कोर्ट भी, क्योंकि बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी बोला था कि पहले ट्राई अपना, अ, फाइनलाइजेशन रिपोर्ट दे दे, फिर उसके बाद सीसीआई अपना काम करे। That is only after TRAI returns its findings on the jurisdictional aspect which are mentioned above by us. The ultimate direction given by the High Court quashing the order passed by CCI is not liable to be interfered with such an exercise carried out by CCI was premature. हाँ, बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी बोला था कि सीसीआई ने पहले ही मैटर को डील कर लिया, ये गलत है, पहले ट्राई की रिपोर्ट आने देते फिर डील करते तो बिल्कुल ठीक। तो that is all for this particular day. बच्चे, उम्मीद करता हूँ कि आपको कंपटीशन एक्ट की ये चारों ही, अ, केसेस समझ में आ गए होंगे। बहुत ईजी हैं, बहुत अच्छे से करिएगा, क्योंकि बहुत सॉफ्ट कॉर्नर है, लाइक 9 केसेस हैं, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है तो इन्हीं 9 में से कहीं ना कहीं एक होगा, तो वो बहुत आपके लिए हेल्पफुल हो जाएगा। जब केसेस ज़्यादा हो जाते हैं तब ढूंढने में दिक्कत होती है, जब केसेस कम होते हैं तो बल्कि ईजी हो जाता है। तो इस वजह से आज हम लोगों ने 4 केसेस कर लिए, अब नेक्स्ट क्लास में रिमेनिंग 5 केसेस करके इस चैप्टर को खत्म करेंगे। तो that is all for this particular video. Hope so आप लोगों को सारे केसेस समझ में आए। Enjoy your day, good bye, bye bye.